मैं बहुत आभरी हूँ आप सभी का कि आप यहाँ पर उपस्कित हैं मुझे आपसे कुछ समभाशन करने का समय ने रहा है मैं आप सबसे इस बाज के लिए श्मा चाहता हूँ कि करणण भाशा में बात नहीं कर सकता मैंने अभी करणण भाशा चीथना शिरू किया है मुझे करण्र समझ में आती है कोणे दूर दूर पन यह चंप यदि मिरा करणण अख्यास पूरा होगा तो चन्र में आपसे करणण में भी उपन्यास करूँगा लेकिस तबीकत आप मुझे शमा करेंगों जबीकत मेरा करनल अप्यास पूला नहीं हो पाता मैं इसले कई वर्षों के भारत राष्ट में एक आजादी बचाओं आपकोलन के कारे में करें लगा हुआ हूँ इस पुरे भारत राष्ट में हो रही है। dwin नतुत हो रही है। कि अध्य पुरे भारत राष्ट में पुछ पर में क assessments करें किक और सब्सक्राम हाई में होते हैं। इसली बार भी मैं एक वार आपके नगर में आया था और आपके साथ मैंने तभवाज किया था अभी दिविज़े मुझे आने का होगा बिला और आप सभी लोगों ने याईज़ित किया इसके लिए भी मैं आपका बहुत फिर्वे स्यागा रिए भारत राज्टती परिस्टती के बारे में आपके में आप जो तीर गंभीर बाते कहना चाहता अपने राज्टती परिस्टती क्या है ये अभी थोड़े दिन पूर्व आपको 17 दिसंबर 2001 को यदि हमारे पार्लेमेंट पर अटेक हुआ तो आपको उसके ज्यान गुआ होना अंदादा हुआ होगा हमारे भारत राज्टती कर इसके में एक बहुत बड़ोगा पॉलिटिकाल अटेक हो रहा राज्टतिक हमला हो रहा और वो राजनेतिक हमला टेरिरिजम के नाम पर है ध्योट पाज़त के नाम पर है और उसको पाकिस्तान नाम का राज़्त रिस्पोन्सर कर रहा है पाकिस्तानी तेरोरिजन का जो हमला हमारे देश पर हो रहा है उसमें हमारे देश को काफी कुछ लॉस हो चुछा है, काफी हानी हुई है जिस तरह से 17 डिसमबर 2001 को पार्लिमेंट पर अटेश हुआ और पाकिस्तानी भयोच पादक संगनों जैसे लश्करे सयबा और जैशे मुहम्मत के भयोच पादकों ने ये हमला किया इसमें हमारे देश की पुरक्षा का काम में लगे हुए जब से ज़्यादा पुरक्षा करनी शभीद हो गए उसका बलिदान हुआ इसके पूर्वत इसी तरह से भयोच पादकों के द्वारा कॉस्ट ऑक्टूबर 2001 को हमारे भारत राज्ट्य के जम्मू काश्लीर नाम के राज्जी की असेंबली पर एक अटेक हुआ था जिसमें हमारे भारत राज्ट्य की शुरक्षा के काम में लगे हुए वरी 40 ऑफिसर उसमें तो शहीद हो गए थे इसी तरह से एक वहोच पादकों का हमला दिसम्बर 2000 में हमारे देश पर हुआ था हमारे भारत राज्ट्य का जो राज्जानी है जो कैपिजल पिटी है वो दिल्ली है दिल्ली में एक रेड पोर्ट है लाल किला है जहां के भारत के प्रधान मंत्री 15 तगस 1947 से लगातार को स्पीच करते हैं उसी रेड पोर्ट पर दिसम्बर 2000 में वहोच पादकों में इस हमला किया और उसमें हमारे सुरक्षा कर्मियों का बलिडान गुआ पिछले 20 वर्षों के 90 लेटी से लगाता हमारे देश पर भायुत पादकों का इसी तरह से हमला हो रहा और ये जिसने भी भायुत पादक संग हैं, संगठन हैं, संखान हैं उनके बारे में अभी गंक्लूदिर एविडेंसिस सारे देश को मिर चुके हैं कि वो पाकिस्तानी है और पाकिस्तान गवर्मेंट उनको इस्पॉंसर करता बहुत सारे लोगों के मन में ये प्रश्न होता है कि ये जो भय उत्तान का काम पाकिस्तान कर रहा है क्यों कर रहा है? क्या कारण है? पाकिस्तान का बैस्टिक इंट्रेस्स क्या है? तो उसका तो एक सीधा सा कारण है 1947 में जबी भारत राश्च्र स्वधन्त हुआ उससे एक जिन पूरु 1947 को Pakistan विभाजित हुआ और अब जानते हैं चि पाधिस्तान का विभाजन कराने वाजे जो लोग थी उन में से एक मुसलिम लीटर का जिसका नाम अमोहमद अली जिन्ना उनने तो Pakistan के 1997 की बात कही भारत को बाट कर भारत को विभाजित करके पाकिस्तान होना चाहिए ये उसकी दिमाइज की अंग्रेजों ने ब्रिटिश गवर्मेंट में मुहमद अली जिलना को चोटन सपोर्ट किया ब्रिटिश गवर्मेंट का ये पॉलिशी था कि भारत राष्ट्र को स्वतंत्र होने के बाद चोटे चोटे तुकड़ों में बिवर्मेंट को जभी भारत वतंत्र होगा तो हमारे भारत राष्ट्र में 565 इस्टेट्स थे पाट्सो कहसत राज्य के हमारे देश आज तो भारत देश में 28 इस्टेट्स है लेकिन 15 सेगस 1947 के दिवर्मेंट भारत राष्ट्र में 565 इस्टेट्स थे जैसे मैसूर एक राजी था, भोबाल एक राजी था, हैदरभाल एक राजी था, जूनागर एक राजी था, प्रामनपोर एक राजी था ऐसे 565 इस्टेट्स थे जबी अलग हो जाएंगे विवाजित हो जाएंगे तो भारत राष्ट नहीं होगा अंग्रेजों का के लिए बहुत बड़ा ताजिश्टा पूरा करने के लिए जबी इस सेट के जचीफ थे जो राष्ट के मुख्षे लेकर मुख्षे उनको तो अधिकार ये दिया कि आप तो चाहें भारत के अलग अपना राष्ट नहीं बना करें आप तो चाहें तो पाकिस्टान में भी जा सकते अंक्रेजों का उस कमर बॉय सराय हमारे जेश में था उसका नाम था माउंट बेटन ने बहुत सारे राजियों के प्रमुख लोगों को ये कहा था कि आपको अगर भारत राश्चु से अलग होंगे तो हम आपको सपोर्ट करें माउंट बेटन की इस बात को समझ कर बहुत सारे राजियों के जो प्रमुख थे उन्होंने भारत राश्चु से पाकिस्तान में जाने का संकन किया जैसे हैदरवाद राजी था हैदरवाद राजी का जो प्रमुख था वो निदाम था और निदाम ने ये कहा कि हम तो पाकिस्तान में चले जाने इसी तरह से भोपाल राजी था भोपाल राजी का एक प्रमुख था उसने कहा कि हम भी तो पाकिस्तान में चले जाएगे इसी तरह से जूनागर नाम का एक राजी था गुजरास में तो जूनागर राजी का जो प्रमुस्था उपने भी कहा कि हम पाकिस्तान में चले जाएंगे भोपान नाम का राजी जूनागर, हैदराबाद, प्रावन को रहते तो बहुत सारे राज्यों ने अंग्रेजों के सपोर्ट करने पर ये कहना शुरू कर दिया, कि हम भारत से तो अलग हो जाएंगे पाकिस्तान चले जाएंगे जब ये अंग्रेजों की ये साजिश का पता, कॉंस्पिरेशी का पता हमारे भारत राज्यों के एक बहुत महान नेता सरदार बल्लब भाई पटेल को मानुम हुआ कि अंग्रेजों की ऐसी पॉलिशी है, कि वो भारत राज्यों को खंड-खंड बिभाजित करना चाहते हैं इंडिपेंडेंडेंस के नाम पर भारत राज्यों को तोड़ देना चाहते हैं और जो मुहम्मद अली जिन्ना जैसे लोग हैं उनको सपोर्ट करके भारत के बहुत सारे राज्यों को पाकिस्तान में बेजना चाहते हैं तो सर्दार बनलब भाई पटेल में अंग्रेजों के उस पॉलिशी को काउंटर करने के लिए अंग्रेजों के उस साजिश को नाकाम करने के लिए एक दूतरा काम किया सरदार बनलब भाई पटेल ने भारत राश्ट के तभी राजियों के जो चीफ थे उनके पास तो अपना मेसेंजर भेजा, अपना गूप भेजा कई राजियों के पास बहुत तोयं गए और उन्होंने राजियों के जो प्रमुक्त थे, जो चीफ थे उनको कन्मिंस करना शुरू किया कि आप अगर भारत में रहेंगे तो आपको क्या लाग है आप भारत से जबी अलग होंगे तो आपको क्या हानी हो सकती है और आप अगर भारत छोड़कर पाकिस्तान में जाएंगे तो भी आपको क्या हानी हो सकती जबी सर्दार पटेल ने ये campaign किया और सभी राज्यों के प्रमुख के पास वो जाकर उन्होंने संभाज करना चुरू किया, संभाशन किया तो बहुत सारे राज्यों के प्रमुख लोगोंने अपना तो संकल्प बदल दिया और उन्होंने बाज में भारत में मिलने का को संकल्प कर ले लेकिन हैदराबाद राज्यों भोपाल, जूनागर, क्रावन पोर ये चार राज्यों ऐसे थे जो भारत में मिलने को तैयार नहीं थे तो सर्दार पटेल ने फिर वहाँ आर्मी लेगा और इंडियन आर्मी जबी जूनागर में गया और वहाँ के राज्यी प्रमुख के साथ थोड़ा सा वार हुआ, थोड़ा सा जबला हुआ उसके बाद उसमें सरेंडर कर दिया इसी तरह से सरदार पटेल में हैदराबाद में आर्मी भेजा हैदराबाद के निजाम ने सोड़े दित के बाद सरेंडर किया फिर गोपाल में आर्मी वेजा, तो गोपाल के प्रभुक ने सरेंडर कर दिया इस तरह से तो धीरे-धीरे कई सारे राज्यों ने भारत में मिनने का संकल्ब कर लिया एक राजी ऐसा था जिसका नाम था जमु काश्मीर वहां का जो प्रमुक था उसका नाम था राजा हरीś ने ये पनकल्प लिया था कि मैं भारत राश्मिर में नहीं जाउगा, मैं पाकिस्तान राश्मीर में भी नहीं जाउगा मैं एक अपना इंडिपेंडेंडेंट नेशन बनाँ था स्वतंत राष्ट बनाँ तो जम्मू गाश्मीर को वो स्वतंत राष्ट बनाना चाहा था और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान नाम का राष्ट बन चुका था विवाजन के बाद उसका जो प्रमुख था मुहम्मद अली जिन्ना वो जम्मू कश्मीर को लेना चाहा था था एक उपर करना चाहा था मुहम्मद अली जिन्ना का ये दिमान था कि जम्मू कश्मीर को हमें दे दो लेकिन जम्मू कश्मीर का जो प्रमुख था उसने मना कर दिया उसने का कि हम नहीं आपको आने वाले हैं, हम तो पाकिस्तान में नहीं शामिल होंगे दूसरा जम्मू कश्मीर की जो प्रजा थी, जो वहां के नागरिक से उन्होंने भी कहा कि हम तो भी नहीं आ सकते आपके तो जम्मु कश्मीर की प्रजा पाकिस्तान में नहीं जाना चाहती थी जम्मु कश्मीर के नागरे पाकिस्तान में नहीं जाना चाहती थी जम्मु कश्मीर का जो राजा भाग वो भी पाकिस्तान में नहीं जाना चाहता थी तो बारत राष्ट के ग्रह मंत्री सरदार बल्लब भाई पठेल ने ये कहा कि जबी वहां के नागरिक पाकिस्तान में नहीं जाना चाहते और जबी वहां के नागरिक के साथ-साथ वहां का जो राजा है जो प्रमुक है वो भी पाकिस्तान में नहीं जाना चाहाता तो मुहमद अली जिन्ना को अपना तो ये छोड़ देना चाहिए करकल कि जम्मू काश्मीर होने देदे मुहमद अली जिन्ना ने जबी पाकिस्तान का डिमांड किया था तो जम्मू काश्मीर उसका फ़क्त प्रायॉरिटी था और ब्रिटिश गवर्मेंट भी ऐसा चाहता था कि जम्मू काश्मीर पाकिस्तान को मिल जा लेकिन सर्दार पटिल ने जबी वहां के राजा के साथ और वहां की नागरिकों के साथ कमबाद इस्थाफित किया तो पता चला कि राजा और वहां के नागरिक दोनों नहीं जाना चाहते पाकिस्तान तभी सर्दार पटिल ने वहां के राजा को बोदा कि तभी आप अगर साथितान नहीं जाना चाहते तो आप भारत में मर्ज कर लो तो उसमें का कि हम भारत में अभी मर्ज नहीं करना जाते हम तो स्वतंत राष्ट बनाना जाते हैं सर्दार पटेंग में उसको बार्निंग दिया कि अगर आप अपना स्वतंत राष्ट बनाएंगे तो एक तरफ पाकिस्तान है दूसरी तरफ भारत है या तो पाकिस्तान आपको टेक ओवर करनेगा या हम टेक ओवर करनेगे को और आपकी आर्मी तो इतनी पावरफुल नहीं है कि आपको बहुर कर सकते हैं लेकिन फिर भी वो राजा जो था उसके समझ में नहीं आया उसको ये कंविंसिंग नहीं लगा और उसने तो यही कहा कि हम तो जतन स्राष्ट के बनाइगे तभी एक तिन महम्मद अलिए जुन्ना को ऐसा लगा कि हम तो जम्मू काश्वीर पर अटेक कर सकते हैं और जम्मू काश्वीर को अटेक करके तो हम इसको टेप ओवर कर सकते हैं तो 20 अक्तूबर 1947 तो पाकिस्तानी आरमी ने जमूग शिर को अटेक्ग किया और 20.00 ऑक्तूबर 1947 के तारीष सति उस दिन तक जम्मूग श्वीर भारत राष्ट का अंग नहीं था जबी पाकिस्तान ने उसको अटेक्ग किया पाकिस्तान की पॉलिशी ये थी कि हम अटेक करके तो इसको जबी ठेक ओबर कर लेंगे तो ये हमारे पास आने वाला है अभी 20th October 1947 से 23rd October 1947 कर काफी तो युद्ध हुआ यम्मू गश्मीर आर्मी और पाकिस्तानी आर्मी उसके बाद 24th October 1947 को इजिन 4 डेज यम्मू गश्मीर आर्मी ने पाकिस्तान के सामने तो परेंडर कर दे और राजा हरी सिंग को तो परेंडर नी हो गए उसका एक प्राइम मिनिस्टर था और उसमें अपने प्राइम मिनिस्टर को कहा कि अभी हमें क्या करना चाहिए तो प्राइम मिनिस्टर ने उसको कहा कि हमारी आर्मी तो पाकिस्तान से फाइप नहीं कर पकती हमें तो भारत राज्टर से मदब देनी चाहिए हेल्ट मांगनी चाहिए तो मुहमल अली बिन्ना ने अपने तो प्राइम मिनिस्टर को भारत स्कार के पाक दे चाहिए सरदार बल्लब भाई पटेल को पाकिस्तानी, सॉरी, जम्मु काश्मीर का प्राइप सििनिस्टर तो मेट करने के लिए बिल्डी में और उसने सरदार पटेल को रिक्वेस्ट किया, निवेदम किया कि हमारे राश्चूपा तो पाकिस्तान का अटेक हुआ है आप ममारी मदद करिए हेल्ब करें सरदार पटेल ने तो उसको मना कर दिया सरदार पटेल ने कहा कि हम आपकी कोई हेल्ब नहीं कर सकते हम आपकी कोई मदद नहीं कर सकते क्यों इसलिए नहीं कर सकते कि आपका तो राष्ट्र हमारे देश में नहीं है आप तो एक किन्द द्धारत रात्षर का अंग होगा तो हम जबहो कश्वीर को हम्व करें इस कंडिशन में तो आप अगर हैं तो हम आपको हम्व रहें अदरवाईज आप अगर एक अडिपेंडेंड नेशन हैं तो हम अपना आर्मी तो आपको नहीं दे सकते तो जम्हू कश्मीर का जो प्राही मिनिस्टर था उसको तो बहुत प्राप्लम हो गई उसने अपने राजा को कॉंटेक्ट किया और बोला कि सरदार पटेल ने तो मना कर दिया है फ्ल्ब करने से, मदद करने से तो पिर जम्हू कश्मीर के राजा ने सरदार पटेल को पूछा कि अभी क्या करना है आप कंडिशन बसाइए तो सरदार पटेल ने कहा कि इंडियन आर्मी तो तभी जम्हू कश्मीर में आ सकती है जबी जम्हू कश्मीर भारत राष्ट में शामिल होगा मर्ज करेगा और भारत राउस्ग का अंग होगा कभी हमारी आर्मी तो आ सकती राजा हरी सिन्य शर्दार पटेर को कहा कि दीट है हम मर्ज करने के लिए तैयार है आप एक्रिमेंट फाइनल करेए सर्दार पटेर ने एक्रिमेंट पेपर तैयार किए और 26 अक्टूबर 1947 को जम्मू कश्मीर राज भारत राश्ट का अंग हो गया 26 अक्टूबर 1947 को जम्मू कश्मीर के राजा हरी सिंग ने महारत सरकार के साथ एक्रिमेंट साइन कर लिया और जम्मू कश्मीर भारत राश्ट का अंग हो गया एक स्टेट बन गया जैसे करनाचक इस्ते, महाराज किस्ते, ऐसे उत्तर देश्रे से जम्मु कश्मीर इस्ते हो गया। जबी जम्मु कश्मीर भारत राश्ट का अंग हो गया, हिस्ते हो गया, राज्य हो गया, सभी सर्दार पटें ने अपने आर्मी को ओर्डर किया। कि अभी जंगू कश्मीर की सुरक्षा करना हमारा करतब दे है हमारी जीवती है क्योंकि ये हमारे रास्ट का तो अंग नहीं तो इंडियन आर्मी को जंगू काश्मीर में पहुँच गई और भारतिय सेना 27 अक्टूबर 1947 को काश्मीर में जबी पहुँच गई तो पाकिस्तानी आर्मी ने वहां से विट्रौ करना को शुरू किया फिर भारतिय सेना ने पाकिस्तानी सेना के साथ यूद किया और वो यूद काफी दिनों सब गोता रहा 27 अक्टूबर 1947 से जनवरी 1948 सक 3 मंस तो लगातार यूद हुआ वार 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 और पाकिस्तान में जम्मू काश्मीर से विट्रो किया लेकिन विट्रो करते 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 एक छोटा सा एरिया था जिसको गिलिगिस कहते हैं गिलिगिस एक दूतरा छोटा सा एरिया कश्मीर में उसको इसकारदू कहते हैं पाकिस्तानी आर्मी के कंट्रोल में तो रह गए और बाकी पूरा जो काश्रीर था, टू-थर्ड काश्रीर तो मारतिय पेला के पास आ गया हुआ, तभी उस समय पाकिस्तानी गवर्मेंट्स ने मारत सरकार को कहा कि अब हम आपसे सीज़ पायर करना चाहते, शांती विराम करना चाहते, युद विराम करना चाहते, सर्दार पटेल ने युद विराम से बना कर दिया, सर्दार पटेल ने कार कि हम कोई शांती विराम नहीं करेंगे, जबी तक ये वन-थर्ड पोर्शन हमारा देश का, जिलगे सझ कारगु और हुंजा करीं में रापत मुंता सबीक्राइं हिए तक तक को उत्व फ्रश्न नहीं करें। कि फाकिसें एंप क्यों करें भारत बेषी प्रदान मंतरी पदिमारन नहु को एपुअ पंडित जवारना नहरू को पाकिस्तानी गवर्मेंट से कंविंच किया कि आपको चाने यह जगराम हो सकता है। पंडित नहरू काश्मीर के रहने वाले से उनके मन में खोड़ा सा काश्मीर को लेकर नॉस्टेल्जिया बहुत था। उसके आधार पर पंडित नहरू सक师्ते हैं। तो गिलित इसकार्दू और हुन्जा यह TH-10 vden है, वो पाकिस्तान के कंट्रोल में चला गया, और जो rest of the कश्मीर है वो भारत के कंट्रोल में रहा है और उसी घिल्चेत इसकांगो और हुंचा को आज हम पाक उकुपाइट काश्मीर कहें यह पाक उकुपाइट काश्मीर तो भारत राज्ट्रका है लेकिन पाकिस्तान के कंट्रोल में है क्योंकि 1948 में हमारे साथ को एक शान्ती विराम समझोता पाकिस्तान में किया बाद में क्या हुआ हमारे भारत के प्रधान मंतरी पंडित जवारला मेरू ने यह जो पाक उकुपाइट काश्मीर का जो प्राबलम था इसके लिए United Nations में एक application किया और United Nations में जाके जबी पंडित मेरू ने application किया तो उसमें ऐसा resolution हुआ कि जबी पाक उकुपाइट काश्मीर में है एक plebicite कराया जाए referendum कराया जाए public opinion poll कराया जाए और वहाँ के नागरिक तो जो demand करेंगे जो मां करेंगे उसके आधार पर उसका decision किया जाए कि वो पाकिस्तान में रहेगा कि भारत में रहेगा दूसरा उसमें condition ये था United Nations के resolution में कि जबी प्लैडिटाइट होगा referendum होगा opinion poll होगा तो पाकिस्तानी आर्मी को वहाँ से withdraw करना होगा जबी पाकिस्तानी आर्मी totally पाक उकुपाइट काश्मीर को वेहेज कर देगी, खाली कर देगी वहाँ से withdraw हो जाएगी तभी वहाँ पर referendum हो सकता ये United Nations ने resolution किया 1949 जबी ये resolution हुआ तो इसमें condition ये था कि पाकिस्तानी आर्मी को पाक उकुपाइट काश्मीर से withdraw करना होगा तभी वहाँ पर plebiscite होगा referendum होगा जन्मत संग्रे होगा लेकिन दुख की बात ये है कि 1949 के इस resolution के बार आज तक भी पाकिस्तान ने पाक उकुपाइट काश्मीर को वेकेट नहीं किया और पाकिस्तानी आर्मी को पाक उकुपाइट काश्मीर से विट्रो नहीं किया और चुकि पाकिस्तानी आर्मी पाक उकुपाइट काश्मीर से विट्रो नहीं करती है इसलिए तो resolution में जो referendum की condition है वो fulfill नहीं हो करती है तो वहाँ पर problem जो हो गई जो धगड़ा हो गया वो इस्वास का कि पाक उकुपाइट काश्मीर में referendum कराना है पाकिस्तानी आर्मी से वेकेट कराना है लेकिन पाकिस्तानी आर्मी उसको वेकेट नहीं करती है पाकिस्तान गवर्मेंट अपने आर्मी को वहाँ से विट्रो नहीं करती है तो referendum नहीं होता है तो वह जगड़ा तो आज तकस छला आदा बात में क्या हुआ जभी पाकिसानी आर्वी ने पाक अपूपाइ काश्मीर से विट्रा नहीं किया तो second time किर पाषिусटानी आर्वी ने काश्मीर पर अटेस किया और सेकेंड टाइम पाकिस्तानी आर्मी ने जबी काश्मी पर अखेंट किया तो 1965 में किया सिसम्बर 1965 और उसी समय भारत राष्ट में जो प्रदान मंद्री थे उन्हों थे श्री लान बहादुर शास्पुरी उन्होंने पाकिस्तानी अटेक का तो पूरी तरह से जवाब देने के लिए सट्गोर जवाब देने के लिए इंडियन आर्मी के आपिसर को कहा कि आपको प्री हैंट है आपको जो करना है कर सकते पाकिस्तान को मारना है पीटना है जो करना है आपको प्री हैंट तो इंडियन आर्मी को जबी free hand हुआ भारतिय सेना को स्मतंग रूप से काम करने का जब राफ़ता मिला तो भारतिय सेना ने पाकिस्तान को बुरी तरह से पराजित किया और पाकिस्तान का जो लाहौर था वो जीत दिया भारतिय सेना ते कोवर कर दिया राव इंटियन आर्बी ने तो लाहोर में जाकर पिरंगा जंटा लगा दिया 1965 जबी लाहोर तो हमारे कंट्रोल में आ गया तो पाकिस्तानी गवर्मेंट को तो हालत करा गुआ फिर उड़ों ने अमेरिका को एक प्रोच किया पाकिस्तान की सरकार में और अमेरिका को जाकर बोला कि हमारे को लाहोर हमें रापस देवो भारत को कहो कि लाहोर रापस देवो तो जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है उन्होंने कहा कि शास्त्री जी मेरी बात नहीं मानते है क्योंकि शास्त्री जी एंटी अमेरिका से और वो चूचिन एंटी अमेरिका से तो अमेरिकन गवर्मेंट कुछ भी बोलें शास्त्री दी उसको मानते हैं यूंते ते सुनते नहीं और शास्त्री दी एंटी अमेरिका को किपने अदिशते उसका तो एक प्रमाम मैं आउख को देता हूं जबी शिरी लाल बहातुर शास्त्री भारत के प्रधानमंस्री बन गए तो उन्होंने Government of India और American Government के जितने एक्रिमेंट से सभी कैंजल कर दे शिरी लाल बहातुर शास्त्री के पूर्ग में जो सरकार की हमारे देश में वो सरकार ने अमेरिकन सरकार के साथ जिसने भी bilateral agreement किये थे वो सभी शास्त्री की ने cancel किये और उन्होंने का कि हमें अमेरिका से कोई agreement नहीं कर थे उन्होंने जो agreement एक cancel किया था वो ये था कि अमेरिका से भारत को भी आता था हम यहू लेते थे अमेरिका लाज रणका अमेरिकन यह वह आता था, रड कलर का होता था, बर्स क्वालिटी का होता था, वो तो अमेरिका हमको देचता, शास्वी जी ने अमेरिकन जीट इंपोर्ट करना बन कर दिया, तो तली इसका होता, उसी समय हमारे देच में थोड़ा अकाल पढ़ गया, ड्राउट हुआ, तो प्रड़क्शन हमारे देच में धीट का कम हो गया, तो गवर्मेंट ऑफ इंडिया को बहुत सारे लोगों ने एड्वाइज किया, और शास्वी जी को कहा कि आज विर्च भीट इंपोर्ट करी अमेरिका तो शास्वी जी ने का वो नहीं करी गया, अमेरिका अज अज़र इस इंपोर्ट करने के अचा तो हम भूखे रही है, ब्रत करी गया, लेकिन अमेरिका भीट नहीं खाई गया, और आप जैसे हैं कि जाके हमारे देच में बहुत क्राइजिस ना भीट का, पूरे देच में अताल हो गया तो है, ड्रॉप का, तो श्री लान पहाद व साथिरी ने वारस के नागरिकों को अपील पिया, कि आप सप्ताह में एक नि ब्रत रखलाँ को रिमोख कर देए, और वारस के करोरों नागरिकों ने सोग बारग को व्रत रखना की रूख देए, अमेरिकां भीट नहीं खाया, ब्रत में हम रही, वह ज़र कम ठाई है, लेक शास्त्री जी का भुट्टाब देख नहीं हाँ, अगेंस अमेरिका, शास्त्री जी का कहना था कि अमेरिका भारत का मिस्र नहीं है, यह पाकिस्तान का मिस्र नहीं है, शास्त्री जी इसको भी कहते हैं, वो कहते थे कि अमेरिका, ब्रिटेन, कनाडा यह जिसने भी यूरोपिय और American country ने यह सभी Pakistan के मित्र है भारत के मित्र नहीं है तो इस कारण से तो वो मानते हैं कि इस देशों से तो भारत को संबंद नहीं रखना चाहिए तो जबी Pakistan अमेरिका के पाफ गया एप्रोच किया Pakistan में कि हमारा लाहॉर तो हमको बाबद मिलना चाहिए तो अमेरिकान गवर्मेंट ने कहा कि हमको यह नहीं करा है तो पाकितानी प्रेजिदेंट ने अमेरिकान प्रेजिदेंट को पूछा तो आपको इस उसरा रास्ता बताई तो अमेरिकन प्रेजिदेंट में पॉक्ताणी प्रेजिदेंट को यह एड्माइज किया कि अगर आपको कुछ करना जहाते हैं तो जो रशियन प्रेजिदेंट है उसको पर अपूर है क्योंकि शाक्तिरी जी की रूप के साथ भोस दिशिए कि अमेइक के प्रजटलिक होोगी होुच दिए अमेडल की प्रजिएट स्टेटिक को नहीं हाकुकिसरेटवामागी प्रेजिन के लिए और अगर गार हमको नहीं जिला तो थोड़े दिनके गारंची की चला जाएका एक जाएका, इस्वामबाद की चला जाएका, सभी चला जाएका तो रशियन प्रेजिदेंट ने पाकिस्तान को टहा कि आप पहले एक एक एक्रिमेंट करो कि सेकेंड करेंग आप अटेक नहीं करोगे, सभी तो नहीं यह करता है। तो पाकिस्तान के समीं पॉलेटीशियर्स भूटेव और बवक्तार इक हैं तो उसमें हां पूल गया है। तो पाकिस्तान का उसमें प्रेजिदेंट का उसमें रशियन प्रेजिदेंट को पोल दिया। कि हमको agreement कर लेंगे, आपको हमाना गावर दिश्वा है। रुशियन पेजिएंट ने राश्रीवी को कहा, कि पार्किस्तान ऐसा एक agreement करना चाहता है। और वो कभी भारत को अटेप नहीं करेगा। आप उनका गावर दिर। लाश्रीवीन पेजिएंट वसनका गाल रुश्वा है। तो रशियन प्रजिय ने कहा कि मैं उसकी घारंटी लेताँ, मैं गारंट पर करताँ तो शाक्षरी जे ने कहा ठीक है अगर आप घारंटी लेते हैं तो बारत और भाटिपान के लीच एक एग्रिमेंट हुआ जिसको तास्टल एग्रिमेंट कहते है ये एग्रिमेंट एक शहर एक शिजी है, रूस में उसका नाम है तास्टल वहाँ पर हुआ और 10 जनवरी 1966 को हुआ जबी 10 जनवरी 1966 को तास्टल एग्रिमेंट हुआ तो उसमें शाक्षरी जी ने पाकिस्तान को लाब और वाबब कर दिया और उसके बद्ने में पाकिस्तानी गवर्मेंट ने शाक्षरी जी को लिए जहाँ कि हम कभी भी वहेश्य में भारत को अटेंट मिल करेगे कश्मीर को अटेंट मिल करेगे और कभी भी हम कश्मीर का दिमांड भी करेगे आपको जानते हैं बाद में और दोखा हो गया जैसे ही शाक्तिजी ने एक्रिमेंट फाइन किया जन्स जेन्वरी नाइजी ने इस ते थे उसके तो थोड़े पने के बाद उसकी बंस्ति हो गई और उनको बर्दर कर लिया रही और लो बर्दर की तरती किया गया लेकि उनकी black body को वहां से वाफ़ आई था, उनका तो personal physician था, श्री लाजवाद उस्टास्री का तो personal doctor था, उसमें को भी गया है कि आज इनको तो poison दिया रहा है, कि उनकी उनका पूरा तो body को था, एक्तम blackish हो गया, और body चे nails भी black हो गया है, अभी nails black हो गया है, अभी nails black हो गय strong body को दिया जाएगा, और श्री जी के doctor का ये आरो था, पाकिस्टानी ओपिकर्स को, ये जहर को पाकिस्टानी ओपिकर्स में दिया, और उसमें, पाकिस्टानी का को भी बहुत बड़ा agency, जो IAPI जानता है, उसका involvement था, अभी आप कहींगे कि क्यों उनके जहर दिया, इसमी कि जबी agreement हुआ, तो रियास्तुरी जी ने उसको तो ये दाहा था, माजिटानी को, कि हम आपको लाहर देंगे, लेकिन आप पाक अपुपाई काश्मीर को हमें वापते, जबी आपको लाहर, तो पाकिस्टान के पहले तुहां बोला कि हम आपको देंगे पाक अपुपाई क जबी आपको अपको लिए, एक्रिमेंट जबने के बाद सिर्फ चास्तुरी को मरदर कर दिया, क्योंकि पाक अपको का इस श्मीर की बात सिर्फ चास्तुरी की जाने के, बाती किसी को मानूश रिए था, तो इस बनेका बहुत ब़ड़ा धोखा हमारे तादुपाई, और प श्रीमती इंद्रा गांदी बश्र विल्जारी लादी नंदा भी मिलिस्तर ते, उसके पाद full presence Prime Minister मिल्शिस गांदी होगी, यदि मिल्शिस गांदी मिलिस्तर होई, तभी पाकिस्तान ते को सिस्ट थे ठिश्ट किया थे चैनलि के पाकिस्तान ने निर्टीश कम चाने थे इमना नागा थे यह ठानिये इन तैसान ने फर रैड़ेशंद इस दिपनिवर मैं tub diilisationय को पॉट तनी civ त इस अमिछ समुनिये इंडियन आर्मी का जो बेस केंप है राजेस्थान में जोड़ पूर्ट उसको अटेक दिया इनी आर्मी ने विए विश्ट का जबाप दिया उसी समय हमारे आर्वी में से च्चीता है और उसके पो जो राइब lib ने पे वो नत्लिंए च्चीत पिल्डिक्ट की लरुड़ा से हमारी आर्वी में ऐसा कहा जाता है कि च्चीता के जाला अरस्ट इस्क्रटेशी कि अभी बनाने माद आपकें को इसे नाज़ा हुआ है, वो इसकती होता है, वो इसकती पर्फेट्स होता है और वो पर्फेट्स के थाथ कांग लगई है जबी पाकित्पानी आर्मी का टेक हुआ 3rd September को, जिसे चांदी ने जर्णल करियप्पा को भेंट दिया, और पूछाजी क्या करना चाहिए, तो जर्णल करियप्पा ने नहाँ कि आप मुझे 15 लेज का वे कीरे जिरूए, और 15 लेज आप आर्मी को पूछ नहीं की चाहिए, जिरूए 15 लेज हम आपको बताते हैं कि रेजो बाजिप्पान का चाहा हुआ, तो जिसे चांदी को पहले तो जिश्वाथ नहीं हुआ, कि जिसे चाहिए 15 लेज को तचाहिए, क्योंकि जैबी 55 का बावर हुआ, 3 मंद का बावर हुआ, 49 में का बावर हुआ, तो बली है फुरार हुआ, होनुने का आप सो फुरूर भी लेज में 15 लेजनां हो जाएगा, तो उनुने का है कि 15 लेज से 16 ले नहीं करने वाइख, वो सकता है 14 लेज नहीं हो जाए, 18 लेज कि 15 से उपधने होने वादा, ये जिरा अपना imitation है आप सुझे प्र्री र wonder से दू, मैं आप मुझे क्रेस्टन नहीं करें, मिशिल कांद मिले जनरल करियप्पा को प्री हेंड लिया, और कहा लिए इंट्रनेशनल लेवल पर अगर करनी कोई प्रॉब्लम आएगा, तो आप पेस करना, मैं तो बौड़ करने वाला है, जनरल करियप्पा ने अपने सबसे बादूर से करना पती को बुलाया, उनका नाम का लच्टिन जनरल जसीट सिर अगोर, एक सब्दार जीट, उनको जभी मुझे काल किया और कहा, कि मैं आपको तो 18 days period देता हूँ, मिशिल कांदी ने मुझे 18 days देता हूँ, मैं उनको तो 18 days period में देता हूँ, पाकिस्तान को तो 12 days देता लेस्तिन जनरल अरुडा लेको गांद शूब किया, 4 days 1970 दे इंडियन आर्मी ने अटेक शूब किया पाकिस्तान को, और आप जानते है, 16th December 1971 देटियन आर्मी ने को पाकिस्तान देक दिया, इंडियन आर्मी ने आपकिस्तान को ता दिया, आप एक क्या ज़नकी। 4th December को अटेख शुरु दिया Indian Army ने और 16th December को Pakistani Army ने सुरेंजर के दिया तो उसो 15 देख से की कम दो इस वे इंडियन Army को पाकिस्तान को ख़स्म दो और पाकिस्तान का इस बहुत बढ़ा एलिया था जिसको रीच्वन पाकिस्तान के अगे देख वो पूरा पूरा टेख ओवर देख जबी इसन पाकिस्तान तो हमारे कंट्रूर में आया और एक दूसरा बहुत बढ़ा काम और हुआ वो बहुत हिस्तोरिकल बहुत था इंडियन आगरी के लियो पाकिस्तानी आगरी के 19.000 पोलिजर्ट को जड़ना की करी अप्ताने तो अज्दी बढ़ा दिया आग़ बान कर गया है तो इंडियन आगर दूसरा उससमें क्या हुआ था एक प्रॉब्लम हुआ था पाकिस्तानी आगरी की स्कारी उसमें तो एक सन्य भोस्तिक किया पाकिस्तानी पोव स्क करे इसको बहुत हए इंडिये पाकिस्तान को बूह BETH अब हम एसा करेंगे तो ऐसन में बोती। दिले के ज़्टन, के जरुआ रख नहीं और उसे हम तो मी हम दिली में ब्रेफ पाच काईएब। अब इसना तो अरस क्या होता है ज़व रख मंडित। जबीस पाटिसानी आगमी के जड़र स्थे साथ कहेंक Подथेराया. इससे लिटा से लीट सम्हीर कोह पूरे भीट लेीट. और भीन हमारा होगा. तो हम भीन हमें। जबी उसका यए स्टेस्पेंट हुआ, और एक यूज रकाम भारट कावित होता है, हरा जिसका नाम है हिस्स्फान्ट और उसमें तो प्रेस ऑच में जाया पाकितानिया आजी तीन का विसरी के निधprofits का ने घठीजे रृट हो गर्म दो और यन के उसका खठीक प्रिटेक फाई है सरे जर नहीं Meyer-कर माशिक तैन hippiet तो जबी इंडियन आवजी ने पाकिसानी आवजी को पराजिक कर दिया तो 16 जिसम्ब पर 1971 को लख्यान जेमिल जस्टीर के लगोड़ा ने उस पाकिसानी आवजी चीज को तो हैंटक्स करके असकली लना के लेशे बात्ते को करें पाकिसानी तो करेंगे इसको मैं गुरेशारा के लाया अब करियोपा ने आवजी को कूछा कि तुम गुरेशार ने जबना जाते न अभी अब अबको उसको दिदी लेशे और तुम कि हाव दिन लेशे ने बेशार अब उसको जबी देशे आए जिए 15 जिदमबर के लेक्स ते 17 तो आदमी जीट में कहां को मेरे को हार बन है जो गाएज़े करो जैसे पशू करके अरज़े करो तो कहने का अरज़ यह था कि असितानी आदमी चीट को हुमिलियेस करना था कि तुम खिस्मा बोस्ति करते तुम में थाकत को उपी नहीं और बोस्ति में अदे करते हो कि हम दिनी जीट रहेंगे हम पूरे भारत को उने जेज में रखेंगे भारत को कोई ऐसा पोटा प्रेश है जिसको तुम कभी भी जीट जोगे तो इसके बाद पाकिस्तानी आर्मी का जो गोरेस था है वो पूरी करेश से जूप गई है पाकिस्तानी आर्मी तो फोन में जी चूल्चा चे परेस्तानी आर्मी उसमें से जो नहीं ही बोए थानी पॉजल जो इंगें गड्रोल ने आवे और 20 फाइवसन पाइटानी वूल सो इंगें के मैदान में मर गए तो पाइटानी आप्मी का 50% को नो थाख हो तो इसके बास क्या हुआ पाकिस्तान के उसमें प्राइप इसका नाम सा खुर्षिकार अली बुछो वह पाकिस्तानी करे लिए जब भी पाकिस्तान पुरी तरह से पराजिक हो गया इसका पाकिस्तान इंडिया कंट्रों से आया विभी सब्सक्राइप खुर्षिकार इसका ने सा अनफितान ने पराजिक वह पर जाता है इसका वहृषिकार Takbash forehead आइसके और इसको बाहत कोई का किस आख कैस सभिल की और मंपनमाड को सब्सक्राइड १ूर। जो कि वो एक्षोनी बेस्पोरिका नी पोर्षान इस्टन पाटेका याँ जाने जैसा करें तब ही उससमें क्या था इस्टन पाटेका निया था उसका नाम था शेख मुझे बुर रहवाद उसमें मिश्ट कांटी कोपील किया कि आपको हमको एक स्वदन्स राक्ष बना दी तो मिश्ट कांटी को जया आ गए लोगो एक स्वदन्स राक्ष बना था तो इस तरीके पे तो इस्टन पाकिस्तान बंग्ला देश हो गया था आज वो तुम्ला देश अभी थोड़े तिन नो आग्वे दिखाता है यह बंग्ला देश बंग्ले संगर पाइदा गिया और अब्ही क्या हूँ थोड़े दिन पहले आपको जो मादून होगा हमारे आर्मी के ज़वानों को बंग्ले से आर्मी के ज़वानों ने बोठेश से माई लिया और उस्टा जो जैस्वाडिक था, वो गंजेवल सक्षाटर को इंचेन जो लाइन ओप कंट्रोल रहा पर तो आके शोड़ा, वो छैटीन आज समीने लेखा होगा, लास्ती अज़ा होगा, नभी मुझे याद आया, कि मिजिस जांदीर रहा पड़ी गल्पी करें, इसको पार में मल्क जाजेश और ड्रेटर बनाया होगा, कम से कम हमारा ये जुखन तो महीं होता है, लेकिन अगो बंगरदेश भोगा परच्या में हमसे धीमा नहीं करने की होगा, ऐसी पर इसी पर दूखनी क्या होगा है, जभी बंगरदेश तो हो गया, पाकिस्तानी का तो एक पाकिस्तानी मिलिस्टर भुक्तों में रोना की रोगी, और वो अम्रिका के पास है, अम्रिका प्रेजरेट था, उसका नाम सा विचर्ड लिच्टर, विचर्ड लिच्टर के पास ये लगा होगो, और रोजे लगा, कि हमारे 94,000 सोर्जर्स तो भारत के कंट्रोल में है, कि जबी इसकी बिटाई होती है, तो अपुरी कांटेपास कर आगाता है, कभी भी पाकिस्तान को ये प्रॉप्लम में आता है, तो आप ये कांटेपास को चलाता है, तो जब ये पाकिस्तान अगे कांटेपास गया, आँ आइजी लिचर्ड लिच्टीव में है, तो रिचर् प्रटी लागती दी उसमें से उपित गर्माचाई। तो बुज्टों ने मिशिर कंटी को एक्वर्च किया, और मिशिर कंटी को कहा, कि मैं मादी मां का हम वाँ आपे, दल्सी मुझे उखी, अजैट मेरी दिया था, और मुझे एक एक कंटी साथा अज़ी साथा के मेरी को देना हो आपको अपर देना है। कि मुझे भांची ये कहा कि अप्रटी में करने के पूँज तो नहीं होता है। और ऑवर्थ में मॉना दिनकिन के खोगा हान्ट को ही मुश्टो तब ही ओझाल हुआ मुश्टो को भारत में बुनाया वहां पर घुटो के साथ बाशिक हुआ और घुटो ने इस चांजी को रोज़े होए ये कहा, लेक्षन भी रोज़े होए चाहा, कि मुझे पाकिस्तान के रोज मार दानेंगे, अगर आपने इस गोज़े रस्तो वाकर नहीं है, क्योंकि पाकिस्तानी रोज मुझे नाड़ और पाकिस्तानी आरवी में वदावत होके हुए, ये उसे रिवोर्ट होके है, और उसमें मिस्स चांजी को ये कहा, कि आप चाहो को मुझे यहीं पर मार दो, लेकिन मैं पाकिस्तानी भापत नहीं जा सकता, जबी तक मेरे सोज़े मुझे नहीं मिलते हैं, तो मिस्स चांजी ने कहा, कि अभी अज़र क्यों किया आप चुछ में का बोदन की होगे, जर्मान का मार कर भी, मिस्स चांजी ने बुर्टो को मार किया, बुर्टो में मिस्स चांजी के एग्रिमेंट किया, उस एक्रिमेंट का नाम है शिंग्रा और शिंपा एक्मेंट में भुर्तों ने मिश्र जान्दी पूसे कहा। कि हम कभी भारत राख्श्चु बार्त ढहता नहीं करेंगे। कभी जिनी 25 में का, उसके पहले 29 में का। तो परकेश्चा नहीं नहीं करें भारता को अन्हीं करेंगे। अर्पार तो एक भी एक्रीमेंट है। तो मिश्चांदी के पाज जब एक्रीमेंट हो गया, तो भुट्वो को उनोंने भांग करते हुए, उसको नहां दरिज करते हुए, उसको एक्ष़री धीवन लागी किया, और मैंटी को सावपन सोर्जा, इसको भांपस देओ, और भुट्वो क हम वापस गया, कराची रोता, तो उसके भीर्द तो आर्मी को बहुत बरादव हो गयी, और आर्मी अर्मीतर्थ में गुट्वो को जती पहता गेजा, रिज़र्वोगों हो गया, गवर्मेंट उसकी टापर हो देग, उसको अरेस्स कर दिया, और अरेस्स कर जेश्में आओ दिया, फिर उसकी अगे उसको कुछ केस हुआ, और उब एक केस था पराव सेमा, भुटोचा, ताथी पैसा को ब्रश्टाशान में उसने बनाया, बहुत बढ़ ब्रश्टाशान ने सामुज है, और पारश्टान का बुटोच अगे फासी होता है, यह उसका अगावी। तो बुटोचों के अगे इस्स एविडरेंस जब दियुक्त करें, तो पार्श्टाशान ने जो आर्मी के आपकी सारग से, उन्हों ने तो बुटोचों को फासी दे जिया, और बुट् परिस्टान का प्रजिनेंट हो गया ॏ और इस करीशत से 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 ही चरुता लाई 1982 मेर्जलों की वह इसी है गlorतिसे के सब्रतिक हो गया भुटे मिलिवक्ट हो गया उसने सब्सान के बाद बुट्दी लोकिगरा दो कोती की एक बास पर Lambda Exam 2015 में भुट्धान धिया था पारजन की को प्रेल देग लिया। और पकितान को पराजेत्म होना पूला है। पर उसके बाए, 1999 में नथ समी पकितान मेमिनिस्टर हुआ उसमें धिसरा कारिए करदेट्मार्ट अधैकर करते कर दों adoption मेरिगें। लेकिं 1999 के percent को पराजेत को दोबाद भी ही । हर बार तो पाकिस्तान का कोई भी प्राइमिस्टर कोई भी प्रेसिडेंट जबी आता है तो वो कश्मीर को लेने की जरूर बोशिश चर्पा जो भी मेरा अप्राने प्रिट करा है और हर बार उसको एक लगता है कि हम कश्मीर को जेकोगा रहेंगे भारत से जरूर और इसके लिए तो वो अटेक्श चाहते लेकिन पाइब काई प्रेश करने के बार्ती कश्मीर आ रहा है और आगे भी रहेगा वो जाने बार नहीं है पाइब काईब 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 काई और वो प्रोब्रम यह होई कि पासिसानी आग मेर्य छिए फिर एक गली से आख लिल्क तो गेगहा उन्हो ने ये काहा हिए कि हम गहीं करेंगे हम उस प्रक्ति गॉर्ड करेंगे आप गहीं उसे फोल्ड आधोड़ होता होता यह है, कि जबी बहुता है तो आमने सामने तो आपको करते है, पाकिसानी आपको तो सीट करना होता है, आपको जोड़ा लेते हैं, सामने वाले को सीट कर लेते हैं, वो इमान का लिएक होता है, बेमान के तो होता है, पाकिसानी आपकिसानी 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 आपक अज़ी को बहुत रखता था। तो पाटिपर्णी जवर्मेंट में प्रॉक्टि बहुत करने के लिए और काशी नाम के इसको वावत भारत के लेने के लिए कुछ सेरिप्स कवर्नाइज़्स को तो पैदा किया। कुछ भय उस्पाधग कंगों को पैदा किया। और जो भई इस पादर संगों को नोंने पाइदा किया, उनी का नाम है लक्ष्के तहिवा, जैसे महुंबत, भरकद अंसाथ, जिसकोर हुजाहिदी, जम्मो काशिये के वेवरेशन संट, है इस अच्वटी फुरी ओर्गनाइज़ेशन, और यह जो फुर्टी फुरी ओर्गन है भार्थ राक्ष्य का अंगर đây, वहाँ पर पाकिश्तारी ट्राइछीच का तैरेमिस्टेमिस्टेमिसर्ण स्टेमिस्टेमिस के महां बर चलते, और वहां बर को thousands of दरेमिस्स को तैरेनिस्स पर फुरडियदी मोया, रौंक टर्णाव, और बहां दे वहूर वो ट्रेमिस को क mention बिल्वे अधयन को अधया करना वो कि के इनियिव तोफ्रियमाि के नग्यान करना मुआ कि in आपकेजिए और वॉय्या दे व्पह पल्रेंस लोन जोभी प्लेशन है उसके लोफ हुप किया देना और जो द्यावराजिक है जिंका कोरी तो नहीं नहीं lihat एसे नाविक्तों को गोटी देना, इस पर इसका को काम शुनू हुआ है, और ये तारा काद काम ज़ी शुनू हुआ, नाइटी, एकी एकी मां दे इसक पर इसके में शुलू दिया पाकिस्तान में, और अपी 2000 बन को हो गया, इसने 20 बन को है, में 1981 से 515 से इसे दिनों मैं तो भाड़ क्राफ्ट देगे 55,000 नागरे को बलिलान बना दूँआ और मैंने आशके तार के को कैशे बलिलान होते हैं कमी पाकिष्पानी पैलेजिस और इसे आजे हैं इसे इस बिशेज़न परटेक कर देजेए खर्टेजर ऐने जर्ग को अटेक कर देएं धूर्श को अटेक कर देएं हॉष्पिकल को अटेक कर देएं इसकुल अजिश्ट को अटेक कर देएं जो भी फब्लिक प्रेसिव हैं वहांपर तो ऐसा कर देएं तबीकनू कॉक्ती रिस पैस्पर होनता है कि या बार्केट है मार्केट मेً अके हैं। आटे पैस्पर हodus है। ऐस Net tarpoda, क्विश्कमकित भारतीय रागविय करकल्ट के भजलाव होँगे हैं। उन भारतीय रागविय को तुर सिफ्ती परसें। आर्मी पर्समेल, DSS पर्समेल, Border Security Force के पर्समेल, हमारे आर्मी के तो रवार्ट, पुलिस उप्नीका, लोकल सिक्यूर्टी उप्नीका, ऐसे तो लोग उसमें, और जो 50% हैं बाकी को रखे होएं, वो तो बहां के लागेट, हम इसमें तो एक बड़े-बड़े रख हो लिए हैं, 55,000 कोरियर्स और हमारे सिपीजन, उसका जभी गज़्ञान हुआ, उसके की रखे, वन लेक्स परोट को भी इसकी हमारे नैशनल प्रपर्टी रख हुए, जन्मुकाशिये, और यह प्रपर्टी रख हुआ है, उसके एक तो आगाना जन्मुकाशिये का सिपीन लाइट है, वो पूरी परेट बिल्सक्रोट हो लिए, इसका जादा से वहां पप्लिक का इसमें प्रप्जन हो नहीं है, मैं तो पूरे भारत बारत में जाता हूँ, जन्मुकाशिये भी जाता हूँ, जन्मुकाशिये में जाता हूँ, जन्मुकाशिये में जाता हूँ, तो वहां में देशता हूँ, कोई भी नागरी ग्राथ में सोर नहीं करता हूँ, सबी को भर रहा कि कहां से तो पैवरिक और जोग आएंगे और कहां से तो रिम चरीए जो बॉर्डर के जो गाओं है पाकिस्तान जो धारत बॉर्डर जहां पर गाओं है जिसको दाइन आप प्रंट्रोई देख जाओं पोछे हैं पूर्वर्डर में डागवरी में तांवबर पैटर में गाओं करतो वर्डर को तो पोरी भी नागे कि घ्रास को नेक्äोग डो управoubl करदा सबी को राट्री में तो नहीं तोने की easy the house of the Lord was a तो ये बैस निचे तो दश्चे कभी इस्पूल मने चाहते, क्योंकि जो टेरेंस हैं, उनको तो हमिसा यह दब होता है कि कभी टेरेंस का आधे हुआ इस्पूल में बेदे का रख्वों की लिया, तो दश्चों का तो बज्दान वाता, किसी जो दश्चे इस्पूल में था, अस्पिकर बन रहते अस्पिकर इस्पूल में बन रहते हैं, दश्चे के एई भी बन रहते हैं, और उस्पे वहां के मार्टेस हैं, वो तो कभी भी खुल देगा और कभी भी बन दोगा, अईटी कट लेगा, तो दान्मल में इस्पूल नहीं, और उस्प्स्टर अब प्रफ्रम क्या हुआ तो उस्पे तो ये बहुत बड़ी भी माली होती है और बो है हर्टेक्ट जितना मिंद्डेफ होगा आपके मृन में, जितना खरो होगा आपके मृन में उस्पchsनी आपको अग्νο प्रफ्रम को न्म्हें वहां कि रोप होगा होता है। कि उसके बाद तो जब भूंक किरता है पोली, उनके उपर शूटिंग होता है बोली से माच के अप्षमी इसना उसमी तब क्यों तरफा तो महां पर हो गया अब ये तो इसना फारा गौजम हमारे जेश्मे हो गया इसके बादे पिछले कई वर्षाँ पर भारतिय अपर्चार का ये बहुत बाद एजर्शी है जिसका नाम है रहा रिस्टिंग सिस्ट पर तो जो चीज है, उन्हों में पर इंपोर्ट बनाया, कि यह पुछ पार्टिस्टानी पेले इस करते हैं, इसको भश्या कहां दियाता है, पैसा कहां दियाता है, इसका फिलिंशियर बैग्राउं जया है, तो अभी मुझे तर बाई ती मिला, कि गवर्टेंट आप पार्टिस् कुछ थाईनिशियर बिवाग्राजियर करता है, और कितना करता है, पर यह प्रत्य मुझे पार्टिस्टानी खरकात, भारत के भयोश्पाज़क संचरने हैं, उनको 18,000 करोर अपीश जेता है, अग 18,000 करोर अपीश तर भयोश्पाज़कों को फोर्ट के निमी सब्सक्राइब करते हैं उसके आपढ़ पर करते हैं उसकी पार्किसानी पर्पोर्ट को लेकर सब्सक्राइब करते हैं अब प्रतिया है कि हमें क्या करना चाहिए अब प्रतिया नागेश्व को पूछ से हैं कि आपका क्या ओपी हिर नहीं है क्या करना चाहिए गोंकि 1949 से तो हम पास चाहिए है ती काईस्ट लेकिंग बज्रे में पार्किसान को हमें लfit करते हैं हमने 99 में आथे की आक्रीमेंट किया, पुकार गाटारी न discoveries हुआ एजी देवन और इसलाणपार एडेमेंट किया। उसके पहले हमने विप सारतल सार्टी में अटेज हुआ। हमने प्यंसे पहीरबे शीक्षि नातार आक्रीमेंट को धरीशी मद में अटेज हुआ। पाकिस्पान को अटेक्ट करना चाहिए और इंडियन आर्वी को प्रीहेंट होना चाहिए कि ये तो पूरे पाकिस्पान को अगर कोरोना हो तो पाकिस्पान को जोना इंडियन आर्वी को प्रीहेंट देना चाहिए अभी तक क्या हुआ है हमेशा में ADNRI ने डिफेंस किया, अटेस्ट ने क्या है हम हमेंसा डिफेंसिव एक्षन पे आदे और पाकिस्टान उफेंसिट जभी ही अटेस्ट गवा, 47 ने, 65 ने, 77 ने, 77 ने, 90 ने हमेशा आटेस्ट को पाकिस्टान ये ही शेट किया, हमने अपने आपको दिफेंस किया, बशाओ किया अभी मुझे अच्छा रखता है कि हमें defensive होने की आवश्यक्ता नहीं है, अभी हमें offensive होने की ज़न को और हमें पाकिस्टान को attack करना चाहिए और कहां attack करना चाहिए, सबसे पहले तो line of control ने जहाँ terrorist training trainers करके उनको फ़क्त करना चाहिए क्योंकि जहाँ terrorist training training trainers करना चाहिए महाँ, thousands of terrorist को जो फ्रेंट किया जाता और भारत मों उनको उनको बेजा जाता है ज़िए उस पादमों का उस पादम जहां से हो रहा है उसको हम attack कर रही है and push करेंगे, bum mark रही है को training trainers करना चाहिए और उनको आगे का development होटेगा यह तो होगा ना चेहिए तो हमने अपने को पाक अकुपाई काश्री आपकर देना है और उसके लिए के अपयच करेंगे जरी पाक अकुपाई काश्री में भारत में वापत आएगा तो पासितानी आही होटरेदिया देना परेगा अर जबी पासितानी आही रहाए जिट्टो कर जाएगा तो हमें दीफ़ीग को से पाक शुक्त大哥 में चाहिए के उनामे के जाने को कहया है। वो तो आज की सागत से आरवी की सागत से पाकिस्तान ते पर अप हमसे बिहा होगा जैसे पाजितानी आज.-ला ंरेस के जिसदों से तल्हा नो करिकित ek shelters को तो ततली वाप पातिस्टान की इन्टोरिक है और वहाँ गवलोप्मेंट की नाम को व्तुदी रहे है, इलेक्षिजी नहीं है, रैक्षम नहीं को रहे है, अभी दिएरों से मड़े को तो ही उसका के वहाँ नहीं काम करें। प्रांस्पोटाइस पर उसकोड तुम करें नहीं कि नावसित है वहाँ का बागों पड़ काई नहीं करना प्रेस्ट है पर उसकोड यादिया मिने को भी होस नहीं आजें वहाँ तुम्हें बादर पर एकी आदर है तो दभा है तो गले पर टाट के लिज़ काते और उसके पास भूजा फोई काशी को ज़िया साफो आजा देए कि तो पूजिच नहीं हैं, पलेचिन नहीं हैं, अस्पिकर नहीं है, बातो भुपाई काशिर्म में भी गोगाहीं, बातो भुपाई काशी में या नहीं हैं लेकिन कुभी पाकिस्ताईपी आदमी को ऑफे से घराथी है, भए रिखाथी है, वाहाँ पर कुष्वी आदमी ने अपना तो बना रखता है, और बना रखते हैं, कभी भी भी आदमी ने लोगों को डर रखता है, कि हमारे उपडर अटेश्च हो तेटा है, इसमी में तो धर तो मुझे रखता है कि आदमी को दो काम करने चलिए लाइन अप्रेंट के जिसमें चैनल करना है उनको दोड़ देना उन पर दम मारना, विताइल पर कास करना और आग उनकाई कांशीर को बापोश जारत में तो लेगा तो तो और जो कहते हैं कि ये से पुलिस के दोग हो जाएगा और रहागा तो इसके लिए दरना था, हमने तो कभी बोर दिया नहीं आठक, पाकिस्टान निं दिया तो पाकिस्तान ये बार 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 दिया खोर दिया, तो दिए ओंग तो प्राजी भूर ज़िए और गया एक हरु आफ्पके ऺधम इंडम्स पुजलटार आ आ होगी है, कि हम अगर पाफिस्तान को अट्थ करेंगे, तो पाफिस्तान का इसमियन देश नगा होगे ज़ा, इसमीन अपर आपकिस्तान को हले होगे हुज करेंगे। वोच्नी को अभी एकिन स्टेश्में चिया कि मुझे पाकिस्टान कर पुराना रिताव चोज पूणा करना है। अभी पुराना रिताव क्या आया हुदता है। आपको को लाइत माझू नहीं है, पाकिस्टान का एकाश्य है जिसको, यह पाकिस्तान का नई है यह बेसिकली अफ्टानिस्तान का लेकिन इस पॉने पाकिस्तानी करेंटोर्शन है तो जो अफ्टानिस्तानी का प्राइम मिनिस्टर भी बना है आमिश रगाई को यह तहरा है अब ज़्तान की आर्मी ने अठेक्किया तो मैं पाकिस्तान को अटेक्क करोगा और गेगा भागत से एढ़ा ते को सो पाकिस्तानी आर्मी प्रेशना ड़ह है कि उसका 50 % के場 में इल्एन गॉडर में है और 50 % अफ़ाईस्तान गॉडर Turns out पर अब्या गे संगे कर कि अधरनी को बहुत है भूशरा देशा की माशिक्तान को जानी रेज़ा यह इसमीं है तरने से इसथा नहां की इहां फूश्ता जींगा अब आपके पाकिस्तान की बात करें दोगा तो बतोर इंतदार कर रहे हैं कि कभी भारत का आर्मी अटेच करेंगा और कभी हम अटेच करेंगे कि पाकिस्तान दभी दो तरफ सरी तो और जंदी आएगा वन पाइडिक में कमी जीप आएगा तो दो तरफ से जबी जिन्मा आएगा तो और भी प्रब्लम होगा और हो सकता है कि North West Frontier पाकिस्तान से प्रट हो जाया और उसका अप्नामिक्सान से चलागा पाकिस्तान का इस मूत्रा राजी है यो थिल्र है वो दी अधर होनी कि बासे करता भर्क करते वो कहते हमको पाकिस्तान करते हैं क्योंकि जो सिल्ष्य प्रट थी सालsych और वो कहते हैं कि हमारा जो कल्श्र है हमारी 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 जो कल्श्र है हमार तो इस बार अगर हम अटेक्ट करेंगे तो पाकिस्तान हमेजना के लिए कवांग हो जाया तो यह कुणना हमेजना के लिए बाद हो जाया इसमिए मैं कहता हूं कि भारत की आरुगी को अभी अटेक्ट करना जाए कुछी बेता थे एक लिए जाए पाकिस्तान के बाद हनित्रियर बोंग से को आपिस्तान के पास लिवियर व्न हैं तो हमारे पास थर्म मिलेयर बम से थाओसे काइं सब्सक्राइब आप यूज़ करते हैं और उसका पर एरिया अगर पादी ये 100 km पर 100,000 व्हें का इसका एरिया है तो जब फर्म मिलेयर बम आप यूज़ करते हैं तो उसका पर 2,000 कि अगर है कि तो कि अगरन अगर आगर वाल कि ये औग व इसामाद को बेष वनाकर अगर अगर इसमका निल्वन करता कीनले वाल कि सिरे ओ theo consistent अगर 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 होता तो 1945 से 2001 बन तक 955 बार्स हो अगर, और कि ये की बार भास भी दूश्य हो आगी है। हखी अमेरिका के पास है। चाइना के पास है। और अमेरिका …के अर् velvet παास है। अच प्रांक के पास है। जर्मी के पास है। अमारे पास वह भी है। आठ्शन के भी खास है, लेकिन कमिली यूज में यूज में यूज करने के लिए नहीं होता है तो दर पाइटा करने के लिए होता है एक बहुत नर्ष होता है उससे जीटे लिए कि अब है और गभी होता है आगे यूज में विए है है और कि में उसका प्रमार लेका है अभी पांटीसान के ज़ूद्स को तो छेष में बंज घए. अमेरिकन सetrit वह, उनकों तो देष में बंज बिया गया. वोच हो नीक लिए साइनिस को छेष में नहीं बंज अगया, इन नाइन्सि में वो जगा दॉसे हमाली वह जगा सारे लाड़को बना कर दे रहे शेश। नाइट की ओर इस जबी अमेरिका ने उनको घेश में बच करया और उनको फूठा कि आप में और पिरियर बंग दिया तो उसे का विदियर बंग नहीं दिया उनकी पराने का फियोरी दिया और फियोरी जे क्या होता है बाद में उसामा दिन लाजें में दोनों साइंटिस को का के लिए आप मेरे साफ आटर ब्रॉप करो, मैं आपको इसे फैलरी कूँगा, आपको बना के देदू, जोई है तुने कोई पस्तरूँ, तो दोनों साइंटिस में 1994 में पार्टिसान पोर्टिया, और उसामा दिन पार्टिसान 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 के लिए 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 पार्टिसान पार्टिसान के लिए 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 पार्टि तो आप मुझें कि 98 में पाकिस्तान में एक्स्वोजन को दिया है, वो एक्स्वोजन चाइनी साइंसे ने किया, पाकिस्तान के, पाकिस्तान के एक्स्वोजन ने है, 98 में पाकिस्तान में एक्स्वोजन हुआ, वो चाइनी साइंसे ने किया है, पाकिस्तान में आकर, पाकिस्त यह तो पकित्मस कषे सब्सक्राइब दुम्हारी सब्सक्राइब नहीं को यह तो ऐसे मज़ना के मादे रहे दाज है। इतलिए चाइनीज माइच निसमें बाकितान में आपके एक्स्वोजन की है। और मैं आपके इस तुन्टरी पीरियस साथ और बहुत कारता हूं। चोए एक्स्व इस चाम का एक्स्वोजन होना और एक्सवों का एक्स्वी करना दोभुए तो बहुत बाफ इस थनजों। आप atomic explosion को easily करकते हैं, उसमें जाता हो problem नहीं, लेकिन atomic bomb को use करना हो तो highly comprehensive technology है, वो तो सभी use नहीं चाओता है, और उसको use करने के लिए तो सबस्से जादा ज़रूरत परफी है, और super computer पाकिकान के वाफ नहीं है, आज तर पाकिकसान अमेरिकाने super computer मानता रहा, लेकिन अमेरिकाने भिजा नहीं होगतों, दिना super computer थे तो आप उसको तो खुछ नहीं हैं ठ्रिकार थे हैं, बारत में तो 95 में उपर कंप्यूटर बना दिया और अभी अमारे पास 47 सोटा कंप्यूटर से एक में है तो हम योज रखते हैं या अमेरिका हमें जालता योज भी जालता तो अभी क्या हुआ है कि यह हमें मन पर लिकार ना चाहिए कि पासिसान बिल्पियर बहुं वम्म्हें करना है और अगर पासिसान न से इन पर लिया है तो अभी तर मुस्थे एप्वाट बीन से इन थे में मैं अपर हुआ है क्योंकि उदोला चेही है Ecuador में से और ही त्स में से बन वोह मेरी मिवान हाँ टिंवार को ढख़ार कर देंगे, तमाह कर देंगे, अंच्रेट मेर्ए हमocado बार्ने कैं है देख्व कंडाई और आप Δेखने ही पर हमेरी को समाति भी होगता है अगत वी ने सिर्षत है खेते लिए दिनिल की पर से बाग रहा है आप बोलो, जिसके पास nuclear bomb होता, वो ऐसे सुने की तरब से बागे आखे आखे अगर होता है nuclear bomb, पाकिस्तान के पास तोलोता हमें लाजिर को देशक्षे नहीं हो उनके पास, वो चाइना ने उनको तो तो थोड़ा सपोर्ट कर दिया, क्योंकि चाइना तो कही पास रारत के तो तो इसलिए तो को ऐसा हो जाए, इसलिए तो ये मन से आप रहे लिकांजी किये, कि हमें को कोई पाकिस्तान nuclear bomb किरा देगा, और वाइदर मेरागल पाकिस्तान ने ऐसी पोर्षिट की, उसके पहले सो हमारा सर्वोज रिक्रियर bomb के विजाए का लिको पुमादी है, और हमारे अठिया किसलिए गाओं को रूर जाओं में नी हमको अखेट करके है, ये तो पाकिस्तान को मालूग है, इसलिए तो और वोड़ाको पिस्ताप के सिंचे है, और इसलिए अजी परदेश मटरभ रोज बाक करतान गानती चाहिए, और हम्धा करनी है, आमको रोज परदेश को वोख वोगी का, तो पस्ता में बात कीज करनी है, वाई रेलेस्टन भानाने है, अधर्दिकारी को तो हाउ कि राना है, नहीं मिलाएंगे, तो भी जबर चेस्टे मिलादाना है, तो यह नातर क्यों करता है को अधर्ड लाज है, तो उनको तो पॉड़ा सांथ करना है, यह को म यह वो जानते हैं अभी इसने एक और तीसरा है इंगे लाइट वोने समझना चाहिए कि जबी हमाने जेशन अटेशन आटेशन को आटेशन में तो हमें अटेशन करने का राइट है लेकिन अमरीका हमको कहते हाए कि वो कुछ रिस्टेशन इस तैल्स आटेशन ही Хans करो अमरीका 12 तै और अमरीका क्या था है और वो जो आजी का अकर चैया और यहीं वोलोय आया था झाम कमे नस्istor है तो आप पुछ और तो जब्सक्रवक चाह को समय है क्यों की अपनोख का रनीट इस तो बारिटेशन को किया पार्तुपन है तो अमेरिकन प्रॉब्लम ये है कि इसमें अमेरिकन आर्मी पाथिस्टान रहे अमेरिकन आर्मी के 10,000 सोर्जेश अभी पाथिस्टान में है पाथिस्टान में एक गाउं है वहावल को अमेरिकन आर्मी का बेस्टेम और यह base camp उनोंने अफगानिस्टान को अटेक करनी के लिए बनाए 7th October 2001 ते ज़िए अफगानिस्टान अटेक शो किया अमेरिका ने सभी वो पाकिस्तान में आर्वी base camp बनागर उनोंने अटेक्स शो किया तो अमेरिकन आर्वी अभी पाकिस्तान में है और अगर ECM ने अटेक्स किया तो अगरें आडवी वी उनकर आसकी है भगें में युदि अगे में रख आपको आपको बनाए वो जैवर है कि आपको अपनी उसकर ने को आपको युद गुदद करो हम तो पाखिस्तान को बोल रहे हैं कि केलरिक्स को दमाख करो, आप को मत अटेच करो को भी जॉर्ड पुछ को डाउन किये है कि अगर एटियन आद्मी ने किताई उस को यूज दिया तो बहावन को तक हमारा जिली के दिस्टेंस है 2500 क्लो जीटर है तो बावन को भी अटेच्ट ने आतकता तो अगरेशन आद्मी भी उसमें को भर ककती है तो जॉर्ड पुछ के यह सद्रेंट रहना मुष्क्र हो जाएगा अमेरिक्स को नागेश को बहुत अल्दा करने आदे हैं तो यसलिए भुछ को बहुत बहुत बावन है और बेस मुचलों से जादा प्रब्लम्स जॉर्ड इमें को कि अपनी भारत में अटेच्ट जाख विए हो करता और टॉनी जुट जुट अगर जुट आदी है वोग इसको करें भी कैट्टी उन्या में पोई है तो इसको को में देगा और जूँज़ा तो प्रिटेश क्या इसको करें ने उनका जबी उनके नहाई 11 सेक्टर को में कुँछाओं इस बस लोग क्या है और जाजिस को पीछना है यह तो मुझा ने बोल दिया और जूँज़ ने दिखें दिया ट्रेंट संटर्वार्ट को का उनको कि मैं तो दुन्या के अभी विर्मा पे एक तो बात सुछना जाता हूं आर यू बिल अस और इस दो सामा के विलादे अभी अमेरिका पे और उसके बन प्रेंट अधेट होता है तो अमेरिका काउंग्र करता है तो हमारे पार्लमन पर किज़़ गूँए क्यों तो अमेरिका यह American level dysk dużo है वह हिप्थो Lewy And MINI को ड़ा है और ये हिप्थो करती अमेरिकाइटा सिसे पता प्रइपों कोकेइगा है और क्यों करता है अमेरिका जानता है कि अधर Indian अठेक हुआ, इसमें American armies तो ड्याब करती है दूत्रा अमेरिका तो ये वाजो में कि ITI ATAX हुआ तो Pakistan इसना नमाग होगता है तो अमेरिका का इस बहुत अस्ना बोड़ाई वोड़ा समाग को जाएगा ये वियुजन में ये तो उसको शॉट गही है इसलिए अमेरिका कहता है कि पाकिस्तान को बजाने के लिए भारत को रोपना ज़ब है अगर इसलिए तो जिन में कम ने कम एक गुषिल को करता आपको अटेंगी करता आपको अटेंगी करता अगे सब्सक्राइब अगे तो पिरा फोर्ष है और पीम ओविस में गाम करता है वह उसी को मुझे कहता है कि अजी बाई ज़िपी अमेरिका के फोड़ आता है तो 1st sentence you should restate yourself, ये इसको सुनाई बेता है अज़ा में अक्ता ही उसमें पोई टेस्ट करणा दिया है वो 18 sentence you should restate yourself, ये इसको बेता है आपको अटेक्ट में आपको आपको अश्में को सब्सक्राइब ये को है ये को है अमेरिका अमेरिका को चॉंसर ये है को अगर ही आपको को अटेक किया तो ने आपको अथे करना विल्दिक करना दो ने आपको आफक वोड़ करना है अथ ज़्स शूंसर बोई करता है अमेरिका को बोई कर रहा है pair ज़्स ब्सक्राइब करते हैं। जो आखिछ्शनम की अगेस्य को स्थियर्याराइड करना पड़े जो टेरेरिजम की अगेस्ट कोई बहुर करेगा तो पाइड़ा जो पाइड़ाती नाम के बाय। जो पाइडिस नाम के अट्रले टिक्टिवी ओंटिकली ओगनाइड़ास्ता कालें के लिए। व है यहां है पार्टिसान को पार्टिसान को इस घृत है अवं मेर्टकान को असको आज़ा तो समझ ली जिए कि अमेरिका कोई बहुत नहीं दर्पारे टर्रेशन से अगेर, अमेरिका का पर्सनल को कोई प्राउट्रम है उसना में लाजिक से, किसी है तो उसना में लाजिक को आगा जाता, आपको कभी इससास को जोशे की कोशिच करो, कि दुनिया में तो बहुत कारे कि अगजिक है, फिर वोनाम में लाजिक कोई अमरी आपको का forms कीमणना में लाजिक परिमिक से, है उससे कोई अमरी का मांक्ना काता या जब्सकाया कोई इससा से उसकतय ओनिहांना उससे, सिर्फिक से, अमरीका क्राउं ." पुडना पॉप मरूमर को पिलमारा उसकी दीचे तो एक कोई हिस्ट्री है एक कि एक्ष्ट्री एक होगा ना में लॉटना पॉप मरूमर तो अमेरिकल पॉड़क्त है इस गोर्व को अमेरिकाने ही पाईदा दिया और हमी पाईदा दिया 1908-14 तो में क्या बदाब उने आपको बदाना चाहता हम कि Afghanistan के अफ़ानिस्कान गेर रुपी हो गया, आर गया, पराजिद हो गया तभी अमेरिका नी क्या किया कि अफ्दान इस्तान में अपने आर्टी को लगा दिया अमेरिका में और रुषियन के साथ तो बहुत इन हो गया उसमें अमेरिकन आर्टी को पिडिशी हो गया क्योंकि अबैगर को अप्सान चाहिए का अथा मेन वाइस के लिद रूह गाते हैं और फी आप्र को प्रखогलमेठ है सब्सक्राइब को को उससे प्लैंच किया कि अरुफाने के था यह उसे इंदे अर्ग ना इंदे की अचा कि अमेरिकन और बीशी मदब से तो हम यह कर दखते हैं हम आफ़ाने को इस पांजेशन पोरी को गुरिल्ला वर्ड बॉड करना चाहिए चुनाथीर में कोई हमें Oर्गिनाइजेशन बना थे तो 2014 में पहला ओर ऑर्गिनाइजेशन बना बिए ट्रafe में रुट्रियजेशन सही गए दिए-दिए अल्ताइदा से आगे बढ़े से सालीओन आया और सालीओन उडिभान उनको जबी बनाना पड़ा तो अपरमिस्तान लो इस्टूटेंट मुवमेंट चलता था इस्टूरें उचे अठाने से से पुरें ञीए से रूरीट भुज़ा बिल्ट मिलाइं कोुज़ा डार्ट सालु जा जाएती। और वो तो अमेरिका के इंस्पर्चिन पर रश्यन आवय के भीके तो परी ज़गे थी। इसी में जो मोल्डा मौंगर उमर प्रेजा हुआ इसी में जो उस्मा मिल् लाइट बादा हुआ तो तहले बुलम और लोगा में लाजने दोनों को अमेरिकान ने बहुत बारा पपोर किया फिलेशियस पपोर किया, विलिट्री सब्सक्रिया और उगे को टेरिरिस्ट ने उसको द्रेइन देने का काम किया जबी क्या होगा कि रश्यानारटिकों के इलर देदल क्यों को विलिट्रोप करने लाइए 1954 में रश्यानारटिकों को देक्मड़्व करता है मसली अधसन के श्यॡव करने खेंगा इस भाय विलुक्ते हो से नटेह बिख्रोक दो करके अमयाने अव्टा कवर्मंट कबनाई गए। और निजी सिख से तालिबान और अचाहदा बोल्ब लिकर अफवानिस्तान से रूल करने गए। तो फुर्ला मॉवष्पर अफवानिस्तान का प्रेजिनेंट हो गया और ये ओधाम में लागिन टीप पर प्रेजिएंट हो गया अभी दोजों के दिलकर जाभी अफ़गानिस्तान को रूप करना नियुक्त लिया तो अमरीका तो बहुत खुश्च था को कि ये बोजो अमेरिया इस प्रॉटक्स को और सुलिय अधी प्रथिया जोनियुक्त नियुक्त वह विपज़ा है तो पहले बहुत सारे सुर्वियर संजे जो राजिय से वो अलग हो गया साजिकिस्तान अलग हो गया, उन्पेकिस्तान अलग हो गया, तदाकिस्तान अलग हो गया बाईलो रश्या अलग हो गया, ऐसे वो बहुत सारे 70 इस से वो अभी तो अलब हो और वो नेशन बन रहे हैं बाद में कहा हुआ है कि उनने से कुछ जय होगे था पर अमेरिकाशी दोशी होगे उज्जेकिस्तान, साजीकिस्तान, कजाकिस्तान से और यह दिवा इसनेशन हैं जिनके पास नेशनोल नेशन बहुत और अपसे जादा मुदके पास पेट्रोल, कुछ उइल, नाजीकिस्तान के इसनोल नेशनोल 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 ने यहां तो बहुत बढ़ा और इस है ताजिक्सान, वभने किसान ज़रागिसान, तुर्मेजितान, यह सभी तईस्टरेशन इस्टरेशन रिपांडिक्स में बहुत बढ़ा तो आई गोगाई तो अमेरिकल गवर्मेट्में अगरमेंट से कहा कि उसका ऑई गेते हैं तो और ज् जादा है कि अधिये 50 गेर्स पर प्रोप चलन सकता, इसना आज़ी, गैस को बहुत आजी है, और इसको तोगए है, जबिए अमेरिका तो यह कज़िया कि यह सब्सक्राइशन रिपर्लिक में, गैस भी है, और इसको अधिया है, अधिया है, और इसको अुझें कें अधिया, और यह सम्स्राइशन रिपर्शिय करते हैं, जबन fightline को डालने की आज बनी, तो अमेरिका कर इस पर fightline जबी ज़री जाएगा, तो भीक में अफ्तरनिस्तान आता, तो अफ्तरनिस्तान में होतर पारि हो fightline जाएगा, तो उस्थी समय, Otsama के लाजरों अबर दुफला के आज भी यहां से fightline दे जानीगे, तो हमको तो इस पर कुछ स्टैक्स चाहिए, रॉयल्टी चाहिए, क्योंकि हमारे दाश्ट की वाउप्री के दो यह जाने वाला है, तो जो अमेरिका के पाइदा थिये दुए बच्चिय के वहों है, अमेरिका से तो बोलना की ज़िए, क्योंको तो पैसा नहीं है, और उसना म अमेरिका जीवी जाहीए, तो बुस्तो भिन में वाला ना, क्योंकि अमेरिका इसना मारा गैस आएगा, और हमको जीदा है, तो ज़र्णा यहां पे तो ज़र्णा यहां पे शिरू हुआ, अमेरिका ने कहा कि हमां को छेया हमने पे जाएगा, तो उसमा के लादेरा पाईब विए भूर्ण ने पार इसे निया जाए तो यहां से ज़र्णा शूव था जबी यह ज़र्णा शूव व्हा तो अमेरिकन प्रेजिदेंट सा बिल्ट लिंसर् बिल्ट लेकर अपना एक पर केविलेस डिजिनल किया मिविटी गुदा करके क्या करना थे थे बिल्ट इसके केमरेटिेंटा आज इंगों इसलिक टागिंगो तो हटा देना से मुद्यमा जोड Trad yaş기ना बिल्ट रिचम्मा मोर उसामा ईद्ली मुझा देना से तो फुरा सो उच्वाने दैट वाओ बनाना शो कर दो और वो नेटकर बना जेए गए उस्मा में लादेश भुबाद उच्वाने लादेश उस्मा प्रूद्गो सो फिर दिया और 11 सेक्टर पर उधाव लगो तो रहने वोड़ दो रहा है तब ही अमेरिका में प्रेजिदेंट चेम जो गया जौर्ड भुश था तो जौर्ड भुश ने कहा कि अभी तो इसको पूरी तरह से पहाख करना है क्योंकि 98 के तो यह जगरा की उगवा अमेरिका और रोजनमा के लादेश था 98 के पहले सबस्टी आगोगे निए जगरा की उगवागे और यह जगरा की उगवागे तो जब रुश ने कहाँ कि अब हमारे पास के वोई आप्सके ने को इसको तो मार नाम है तो वार अगेंस तेर्रीदम के नाम पर वार अगेंस उर्वा नाजेश को चुझु और वो इक वह जगर को अभी करता है जिसमें उन्होंने उर्वा नाजेश का अलगाईदा नेट्वर्स को समाब कर दिया सालिगान का नेटवर्स पींग रिया अबी ओल्रवा सुम राजिन राना नहीं है। और रोला मुहम्दार कुछ भराना नहीं है। तो अमेरीका का प्रप्लम में है कि जबी तक बते हैं। तक अमेरीका सुम्दिज आगी वाकर जाने वाजी नहीं है। और अगर उनके परिर्ण के साथे जवर्मेर्टीट अबिट्रिया ने और हगर लेगा, पाकित्तान पो अटेक्ट करने का, तो अमेरिका के तो यह गोरों जो बने वाले हैं, जिसको तय करोविक हैं, तरकर्प पर रदिक हैं, वो जाम जो हंतिन निक होगा, चौकि उनको बने बने पाकिस्टाना की अमेरीका देरा है और पाकिस्टान उनको इने प्रवेसिन देरा है तो यह तो अमेरिका को पोडिय मोड़ करता है ये को असी इस्टोरी है घर्म ये करना जाए तो आप follows के, हमें क्या करना कोई हो तो मुझे रध update कि हम सब्सकों अपने राइच्ट पेलिए एक बड़ा अभ्यान करना जाए एक बहुत बहुत बर केंपेंपुर कर । एक पर domestic level पर देश के अंदर और एक international level पर देश के बाद domestic level पर क्या एंस्वेश करना है वो यह करना करिए कि अब आपको एसा बचता है तो मुझे बचता है मुझे एसा बचता है कि Pakistan को आटाएंट करना जाया मुझे अधा रखाई कि उसके जिसमें चैनले स्टेविंग पहिंता है अभी यही प्रिटिंग है जो भुज़ती लिए है तो आपको एक छोटा सा काम करिए भारत सरकार के पुनान कंतु इसे भी रखन के अहले बास्ते ही को एक पचास परजे का पोस्कार ड्रॉप करें एक और आदा जी बचाओ आपको लगे अधारो मेर्फूर से 10,000 पोस्कार आपको जोग दिया अपको क्या पोस्कार आपको क्या पोस्कार आया तो वो कैटेगरी तो हो जाता है एक पैसी दिए इसनल करने ये बास को बता के जबी आप एक साथ कोस्कार जेए लिए तो वो सेक्रेश्री दो देजापार आपको मेर्फूर से 10,000 पोस्कार आपको हाचिका है और वो डिमांड जेवरें कि आप पार्टिस्तान को अगेड सपोर्ट करिए बटिया देज्किते से जाएं जाओगें गया बैडूर से गया इदraबाद से गया तेरस से गया पहलें जाता है और सपोर्ट करिए खरोज संपोस्कार तो भाला आ को पुम्नों कुषिद्धी मिले करना है और सब्सक्रोच को तो उसक्तिम उस्पिर्थिग तो उसको मादू देगी इसमें गोर्पर का ओपीमिन अगर नहीं माली है, तो गोर्ट को नहीं नहीं आतकी है। तो उसके आपका ओपीमिन फालो करना है। और दूदरे इसे एक से बढ़ा फाइना होगा मुझे, कि बारत राक्तों में देमोकर्षी तो है, लेकि बन में ग्राशिक है। हमारे यहाँ देमोकर्षी है लेकि बन में है। हमेशा तो देमोकर्षी जूमे ग्राशिक होना चाहिए। आप मुझे ये बस्त जाती चाहिए। बंवर्जाती कहता है कि 5 मिनिषर को पूस में को कुछ बोलते हैं और हम को सुंते हैं। होजिने चब तो बोलने हम चुंटें, आप क्यों निहीं को बोलते हो क्या सिर्फ начала पुलना आता है आपकोर centuryman कि आप जीदित से हीं यह, जिल्फा नहीं, आप भर हो रहे हैं क्योंगी जो को बोलता है, पूरीयों उतान baru क chilli-गा है प्राइम मिनिस्टर ने कहा, होगिनिस्टर ने कहा, हमने तुम लिया, जैजेस्ट करिया, आपको इसको कुछ कहिए ना, क्योंकि प्राइम मिन्सुरी को भाय राष्ट की जिर्मी ना जेए, आपके ओपीनियम को बहां तक देशने का कोई दूतरा राष्पा ने कुछ अमेरिका में तो ऐसा नहीं है, अमेरिका में क्या होता है, जबी भी कोई नेस्ट्रों को बड़ा बहुत होता है, तो बहा गया जबी 11.7 पर मुतावजर बड़को अमेरिका में अटेंग होई व्यूटी पर, जो जो जौन से एक प्रश्चनेर बनाया, वो को अमेरिका दिजिवर को धिया वया फिलफ करने के लिए, और उसे एक फिल्पल प्रश्चन उसे कहा, कि हमारे राष्ट के पर, अमेरिका पर भ अमेरिका नागरिकों के माँ जबी वो बच्चनेर गया, फूर इस्टों, पॉलिजिस, यूनिवर्सिटी और जितने उसके परकानिक विभाग है उसकी मदब से, तो 94% अमेरिका दिजिजिजन्स में ये कहा, कि हमें अटेक्ट करना चाहिए, जबी 94% अमेरिका दिजिजन् अटेक्ट करना चाहिए, और उनका ओपीनियन को फॉलो करना देजा तो जूटी है, क्योंकि इनों ने मुझे प्रेजिरेंट बनाया, और नेक्ट काई ये ही मुझे प्रेजिजिन्स बनाई के, तो मुझे तो इनली बात कुना, और उसमें अटेक्शन है, आप जानके जब प्रेजिरेंट का मिल्च नहीं आया, तभी तक जूट जूट मं आच नहीं कrie 들어갑ना। अब अमेरिकां के तो ये अच्छा है, उनकी तो एक चीज अच्छी है, कि वो बीडियों को नपी करा के, हमारी ार्टार कभी भी ओपी नपी करा है। हमारी बैगार सभी हम पर पूस्ती है कि हम ने क्या करना चाहिए। तो मुझे अबसा लगता है कि परिदार नहीं करती है, तो भार्दिया नाविटों पर सामने से करना है, तो आप ऐसा करिए, करान निस्टी को इस बुश्कार लेकिए, आपका अगर थोड़ा financial capability अच्छा है, तो आप उसको इंदेटर भी दे सके हैं, और अच्छा financial capability है आपक तो आप उपर telegram कर सके हैं, अगर आपके घर में एंदेटर है, और आपके पास internet connection है, तो प्राइम मिनिस्टर को email कर सके हैं, कि इसी ही medium से आप उसको अपना opinion दीजिए, कि यह हमारा opinion है, और यभी ज़ोड़ों को इंदेटर का opinion वहाँ जाएगा, तो प्राइम नस्ती भार प्राइम सरकार को पोई को पहसा करना होगा, इससे पर इंद्रा काम और होगा, इमान लोग पती, इतियन आपी ने अटेक्स किया, और अमेरिका और यूरोप के जो पाकिस्तानी है, वो तो हल्दा करेंके कि आपने अटेक्स करने के लिए, तो हम यह करी के, कि हमारे 10 कि आपने 94% सिरेन अटेक्स करें गता है, तो हमारे 10 गरोब फिरेदेक्स को फॉलोग करने के लिए तो हमारे के बेदुद बटेक्स को पाकिस्तानी जोर्बंत सिरेक्स करने के लिए, तो जब हएंति गरोब्मेंस करना होगा, अपनी हार्भी के अच्शन को या अपने पिर तो आपका भेजा हुआ जो पोस्कार्ण है, तो आपका भेजा हुआ जो एंवलक है, आपका भेजा हुआ जो एमेल है, वो तो बहुत बड़ी पुमिका दिखान जाए। तो दोमेस्टिक क्राइश पर भेजा है, जिससे तो एक काम और होगा, एक काम क्या होगा? वो यह होगा कि भारतिय दाखरी को ने अभी काथी को सिर्ज जिल्म आ गया है, यह सिर्ज जिल्म क्या होगा तुमें आपके दुदा है, इसे बगाद है। तुम जिल्म क्यों होता है, कि एक्षन कुछ भी नहीं करना, कोई एक्षन नहीं करना, आपे करना कोई। जैसे सक्टीम दिसंबर कूटाशन को पारविट रहे को, बहुत बारे मार्टिक्वान ने घर में खूँद गहस किया। ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, यह कर देना चाहिए, बो कर देना चाहिए, और शाम को अज़र सिख रहां देखा हो को है। या आज की कभी दोगों भी देखा और तो को पेचाब होता है। कुछ बच्चत नहीं होता है। नेक्स देख फिर इट्री खाया खोड़ा खाया, थोड़ा कौफी पीते वो तिर भैस किया। अदे है है कि पाकिस्टान को ऐसे करने चीहे है, रहां है अदेखा है, कॉफी प् ważप्याना क्टई हो ठता हुआ, तो डिवेट्वी इस हुड़ा हुआ है। तो हमारो भारो प्रास्ट्र में जो जागरिक है वो क्रांटी करना साते लेकिन कॉफी के प्याने के करते हैं, चाय के प्याने में क्रांटी करते हैं या घर में दाइनिंग के हैं, उसको बैठते हैं को क्रांटी की बाते करते हैं, एक्शन में कुछ दिन करते हैं अगे पलोटी को भी जाँके बोलेगें, तो पलोटी के घड़ लगें तो उसको भी खोड़ेते हैं, उसको लॉजीक लगी में तक भी देजा लेजा है। और यह परी सिर्व में ने रेजिशन को क्या होता है। मैं तो बहुत सारे देश में जाता हूँ, फूरं से पस्टिन उप्तर पे रखे हुआ है। तो जो हंड्रेट पर्फेंस में पूरेकर न हो क्यां देते हैं उसको। तो तो राजी भाई, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है। जीता में बर्मान प्रश्ण ने कहा है। आगे होगा वो और भी अच्छा होगा। आए तेरे दिशम्बर को अटेब हुआ, वो अच्छा ही हुआ है। आगे इसपर और भी अच्छा होने मादा है। आप क्या दाने आप क्या देगाएंगे। जब भर्बान रसी में कहीं तो आंको क्या करना आंको उस्तुन कर दो तो जो अज्डरेस परफ्टेट इस में कहने जिनको कुछ नहीं करता जो दिजम्में लोग हैं वो तो जो भातर जो देते हैं चिजो हो राय अश्ता हो रहा है आगे होगा कुछ अश्ता होगा तो तुम को फुरा सच बात करो, यह आप शुट है। आप जानते कि बद्ता में दीका में यह कभी कहा, कि यह रहा है अफ्रा ओ रहा है, आगे ओता वम रहा है यह रहा है। यह कभी कहा था, जभी अर्शुम ने लिए और कावरत को पनने ज़नी जबी। और हओधारों की दन्का में जबी करनों की गया ज़ी लोगे तो अर्ट्रीफ होते है पर वोगें आर्ट्रीफ में अर्ट्रीफ में भ्रमा त्रीन को सस्पर्मी किया कि वहर्बर यe क्या हो colay मेरे बासों को हजारों सब्सक्राइब को अच्छा हो रहा है। तुम यू तो नेके जाओगे। तुम यू सुगोί ये को कहा होगा। अब हमारे जो निकम्मे लोग हैं, वो इसको अपने निकम्मे समको बताने के लिए बोलने रचने के लिए लूत पुर्ष में रक्राणे के लिए और धुस्तों कनलाः करने के लिए युद अवर्ष्यम भावी है, युद खर्मा ही होता है धर्म की इस्थाफरा के लिए, शान्ती की इस्थाफरा के लिए जो तरदाशियों का और भग्वान करश्नी कि महाभारत राया आप विरा नवी अगर वह चयाद है तो महाभारत नहीं होजा realism उलेने कहा कि यदि महाभारत हो जाएगा उसके बाद स्वाद्य इस्थाफिश हो क्योंकि अधर्नियों का धास हो जाया तो कुछ के बारत की कहते हैं और वो शांती तो दोस्रों के भी काम आएक हमारे भी काम है। तो आज इसको ऐसे मत सोचिए, कि जो ओरा एक्षा हो लाएक जो गंदर है, वो गुर्वार की लिए साथ उड़ा हुआ है, और रहुं के नाश के साथ उड़ा हुआ है, शांती इसाथ नाज़ा हुआ है। तो ऐस आपो आख कुछ करी। Domestic Front पर एक उच्छा एक प्राइम मिनिस्टर को लिए। आप कुछो के क्या address प्राइम मिनिस्टर करें। address तो बहुत जिए। प्राइम संप्री, प्राइम मिनिस्टर आप इंडिया, South Block, S-O-U-T-E-S South Block, लिए दिए। और इसका प्राइम कोड है 110001 110001 Development 001 यह तो उसका प्राइम मिनिस्टर का इमेल address, अगर आप प्राइम मिनिस्टर का इमेल address अगर आप प्राइम मिनिस्टर रखते हैं, इंटरनेट करेक्शन आपके पास है यह आपके पास इमेल फैसलिटी है, तो प्राइम मिनिस्टर का इमेल address, मेरा को एक बाहर इस्ट्रॉट बगा है आप जबी जई के बाहर, तो वहां आपको मेरे इंगिस्टर मिनिस्टर जश्वीर सी तर्दार जी उन्से आपके लिए, उनके पास email address मैंने दे दिया, प्राइम इमेल address कहां से आप लेते जाओ, एक दूसरा मैं आपको और सजेशन करना जाओ, कि डॉस्टिस फ्रेंट्स पर जबी आप उर्धान मैंने को लेक्र देशी के, एक काम हमें इंट्रॉनेशन फ्रेंट्स पर भी गरना, और इंट्रॉनेशन फ्रेंट्स पर क्या करना है, कि अपरिका और गेन जैसे देशों की इस्टोपर्थी को एक्सपोस करना, साइब दुनियाने का, आपको हिस्टोपर्थी को एक्सपोस करने के लिए एक सिंपूल क्यां करें, कि आपके पांग जिसमें भी दुनिया के इंट्रेंट्स मिल जाए, उससे को आप में करें, और देशन उसमें ऐसा करिए, कि 11 September 2001 को अमेरिका में टैरेंट्स करेंट्स हुआ, तो अमेरिका ने गौर किया, 18 November 2001 को इंडियान पांगेंट्स करेंट्स हुआ, तो हमने गौर जोही करना करी। और अगर अमेरिका ये कह रहा है, कि आपको ज़र नहीं करना है, तो आपसें लावर हिपोंगों है, ये आपए अमेरिका में लेकं रही है तो अमेरिका नियानिये अभी क्यार बता ज़री 19 September 2001 ये जण्यों ठीक में पिसी पांट्स करेंट्स करेंगे रहा तो अमेरिका में पालों सारे में तो तो आपस सारे में आहे कि 11 सेटमब पर कुछा वारे राश्य पर अमेरिका पर टेररिस्ट पर अटेक्ट है, आप हमारे साथ हैं या टेररिस्ट के सामने आप अपटाइब हैं, ऐसा वो मुझे पेजाएं और मुझे बेज जितने किया, वो आद्मी तो बहुत बड़ा आद्मी है अमेरिका, उसका नाम है राल्स नेट है, वो अमेरिकन बहुत बड़ा लीडर है वहाँ का और भूड़ी प्रेसिदेंट है, नेक्स प्रेसिदेंट को करता है, क्योंकि लाफ्ट के अच्छन में और भ बहुत बड़ा गया, तो उसमें का के आप ऑरत में हों दीनेटर थे, तो आपका ओपतिनेटर अज्य करेकन के इतके अनला इनलेटर थे, सिव्य प्रेसिदेंट थे परेसिदियन झाहिए, तो मैंने चे को लिज़िए, तो अमने को कहा, कि आप जंसे नहीं है, हमारे लाइक सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीEr explains तो यार है पुने नहीं बाद है, तो मैंने का कहले हैं आप उनारा प्रॉब्लम समझ लीए, फिर हम आप से लाज करें, तो उनने का आप जबर जंगो रखिये का पुहिस्टी बताई लिया, तो उनने 1947 से जबी हमारा बेटारा हुआ, और गृटिशर्स की जो पॉलिशी था, वो सारा तो डिटेश्म ये उसको ले लिए, तो जबी उसने वो पुलिश करी किया, तभी उसने मुझे लांस की लेक्री के बार मुझे लगा, कि आपके लेक्षिटा गृट्वम्स से ज्यादा प्रॉव करें लिए तेरे जिए, और आपके लिए रखिये नामना से लिए ह पाकिस्तान तो उसका रख्याय का। मुझे अगर जक्तित के लिए अगर हमें दूस करना है तो हमें इंगोस्तान को सपोर्ट करना चाहिए। अइसा अगर उसके लेकिन मुझे वो लेल कौने के बाद दूस्ताथ करा हुआ कि राज मेलर को अर्डेलिका में बुट्टी प्रजिदेंट रहे नेज्ट केरेक्टन में आने वाला है, उसको जबी मायती में ये कशीर पॉब्डम का, तो टॉनिम्नेयर को क्या मायती होगा कशीर क्रॉब्डम? आपको पिर जब ज़ुआ? जोन उसको क्या इंफ्रमेशन होगा कशीर के बारे अभी डॉनि लेयर आया, बंजूर में उसने इस्टेट्मेंट किया, क्या इस्टेट्मेंट किया, उसने कहा कि पाग अभुपाई काशीर पर पार्टिस्टांट का बहुत इस्टोंग सुजिशन है, ऐसा उसके बोल दिया क्यों बोल दिया, उसको कुछ इंफ्रमेशन में कशीर कि रखी, जबी डॉनि लेयर जैसे आज़ी को इंफ्रमेशन नहीं है, और अभी जबी वो धिली गया, तो हमारे भारो काश्य का, कि जश्की है, उसका नाम है प्रणम रहार, उसका इस कंपनी है NTTB, NTTB नाम का कंपन प्रणम प्रणम क्या है, तभी टॉनि बेयार में बिली में मापी मादा, और ताज उसके मानों सभी या की कशीर कॉर्सम यह, नहीं को कि पार्किस्तान का इस्प्रम पोशी सराबी रखी है, आप जानिए इस बात को, कि दुनियां प्रून करने माजे लोग है, टॉनि बेय प्रूनियां प्रणम प्रणमेंडर गुर्वी अनुटकर सर्षय जोग श्यराद सम्स प्रणम प्रणम प्रइंट, अईसे मुझा में रूनियां के लोग है, उन्ने इसे 99% जानते लिए प्रप्म के आशीर काुल यह, दूरे का, और वो हमको बोले हिए यूश्व रिस्व आख में टेने इंपरनेशन, आख अगर उसके पूरा इंपरमेशन होगा तो कभी भी यह बात ने कहें हैं तो खै़े होगा उसको इंपरमेशन, तो वह इंपरमेशन देने का ताम तो हाथ वा तो करूँ आप क्या करते हैं? आप क्या करते हैं? आप क्या करते हैं? आप क्या करते हैं? एक वर्डोशी लिए इन पेपर उस अमेरिका अमेरिकन सिजी करना इसमें साले बेश करते, तो मुझे रचता है कि हम धाजिये लागेकों को भी दुनिया के लोगों के काम में हमारे इस ओवीडेंश करना हैं और इसमें पॉलिटीकल एडूकेशन करना है जिसमें अगर इसमे और दुनिया के बहुत साले इसमें परना इसमें को हमें लेघने में थे पाईए हैं तो मुझे रचता है कि पा हमतां की परने करने हैं बहुत सारे देश में पाटिस्टान को सपोर्ट करते हैं अमेरिका सपोर्ट करता है, गनाना सपोर्ट करता है, बिटेन सपोर्ट करता है, चान सपोर्ट करता है, जर्मनी सपोर्ट करता है ये सबी देश को पाटिस्टान को सपोर्ट करते हैं तो उसका अकण पडल तान यही जинг द्होग विंगी। उंपो जियान किले नहीं गिली। का क्षील स्थीत का vrais έंशन क्वारेता हुगा था? राजा हरी धिने के इस पहुत अच्चीन पें गातगी क्षोल्ड को भारत है, और दुनिया बर के संस्रिजिम दोगों का सपोर्ट अगर हमें दिलता है तो मैं मालता हूं कि ये एक बहुत बड़ी दिया रोगी जिसी को दिप्लोपेटिक एस्पारट है ये इस दिप्लोपेटिक अपर्ट बारत सरकार को करती है अपने लेवल का अपने लेकिन उसमें क्या होगा बारत सरकार का लिमिटेंट इसकार है जबी भारत सरकार ये साम किरूं करेगी तो दुनिया के बेस्ट पाकिस्तान तो ये कहने का होगा कि वे प्लिटिक कर रहा कंदी भारत के नागर्व ये करीड़े तो लुपों को यक्ष्म है जाएगा कि वो भारत के नागरी हैं भारत ये पासे पढ़ाव इस हैं अपने राश्त को परेज्ट करते हैं इसलिए तो बरोत बड़ कर देंद है तो बहुत भूर कर जाने वाला है तो एक हमें इंट्रिशन लेवल से रेपार्ट करना है और एक लोगनस्टी लेवल करना है और एक कीत्रा और आखरी लेजन आज से करना चाहता हूं कि अमेरिका, बिटे, और फांग, गर्मनी, गनाडर ये सभी लेजों का इसको प्रेश्टी को एक्षोज करने का एक बहुत सब्सक्राइब करना है, आप जानते हैं कि ये सभी पाकिस्टाइब को फाइनस्य लेज करते हैं, अभी अमेरिका ने 7th October 2001 से लेकर, 30 December 2001 कर पाकिस्टाइब को 40,000 करोपी का फिनेश्टी लेज़ किया, मलत को, अब 40,000 करोपी कभी पाकिस्टाइब को अमेरिका से लेजा, तो वो पाकिस्टाइब के लगाव एकुद मुदाइजिक और हज़को अंसार बेसे और अमेरिका ये पैसा उसको डवलप्मेंट के लिए जेता है, और पाकिस् के लिए जिया, तो आप को दिए आमेरिका, गनाडा, ब्रिटेंट, फान्च, जर्मन के सभी लेज़ कर पाकिस्टाइब को 20 to 25.7 कर्यों रूपीज अडेक, और वही हैंटा परसा जो पाकिस्टाइब को आता है, पाकिस्टाइब को तो आप पुपेंगे, हामें इसे क्या तो मैं आपको यह एक रहा हों कि जो अमेरिका जो प्रांच जो बिटे पाकिस्तान को फाइनिस्स्य घेल्फ कर रहा है उस अमेरिका उस बिटे पो आप पाइनिस्य घेल्फ मत करी है तो आप भुझेएंगे हम क्या financial help करते हैं हम जब अमेरिकन कंपोनी का कोई product purchase करते हैं जर्मन कंपोनी का product purchase करते हैं बिटिश कंपोनी का कोई product purchase करते हैं तो हम financial help इन परिश्टों करते हैं जयते उदारण के लिए मैं फूर में कोई भी जैसी अगर परिश्टी कोदा को पीजा है तो अमेरिका को support करते हैं financial support करते हैं अमेरिका को financial support और कैसे होता है ज़िए आप ओगा कोदा पीजे हैं तो अमेरिका को financial support होता आप market purchase करते हैं तो अमेरिका को financial support होता आप risk purchase करते हैं अमेरिका को पारिशनल पफोल होता, तो यह इसमें अमेरिकन प्रोड़क्स को हम पर्चेश करते हैं, हमारे पर्चिनल लाइज में है, वो भी प्रोड़क्स को पर्चेश करते हैं, तो इसमें पर्चेश करते हैं, तो इसमें पर्चेश करते हैं, तो इसमें पर्चेश करते है जबिन उसका फॉक्त का प्रटेश्च रहें स्विटी पाइबुटा सेविटी पाइब सेट्टी पाइब स्विट्टेश्ट है और लुपी 30 पाइब और लुपी ऑफटीपर का माल जी रहें तो दुकांजार आपको एक उपर मिलता है तो अमेरिकार प। से चर्पाट नहीं होते हैं। तो एक इस बीश कने पूखते हैं टेन रूबी इस बीशार पॉटल, वूटल रूटल, तो उसको रहा हैं टेम्न रूबीश को यहां से अमेरिका चाने पॉटल क्योंकि एक international business rule है और वो business rule यह है कि जो भी company अमेरिका से भारत में आकर व्यापार करेगा तो उसको जितना भी profit होगा वो भारत से अमेरिका जाएगा कंवर्या क my entire first payment 4 चते होते हैं इनाओपार की वहीं करोद्षें अमेरिका अमेरिकां अब्ुद्री कि इ Blair लुस्टी 24 टराम.. यहीं अब अमेरिकांगा 3,400 करोद परी तानपर्ड़ करेगा हैं थे अब के स्थाम्रात कोवनियो पुर न गठाम सकता है। अमेरिका गषी पाइनिटने में क्या पर पाकिस्टान को रांपसर करता है। प्रभू आपे चाहरे बेंगा है। ऐसा लिशे है। तो मेरा आपसे इनलत दे जाना है कि अगर आप जहारे निवी पाकिस्तान का नाव हो आप जहारे के लुक्षर चरियादा और जयने पाइप जयने चलरिस पर इनाइट इसन्स समाथ हो जाए। तो आप अमेरिका पर साइटिया रेष्ट करना बन करीए। और आप पैसे और तोट को खरीचना बन करीए। क्योंकि मेरा इसना मानना है, जो भी यसनी पैसे और तोट खरीच रहा है, वो भारत माता का पैसा दुश्मन से दे रहा है। शक्तु को देगा। और जो बारत मात्रा का पैसा दुश्मन और शक्त्रों को देगा, वो तो देश के साफ दर्दारी करगा। जरेकर है जो के इस दुश्चुष। और मैं आपको एक बॉक्स सेंजिटिक इंपॉर्डेशन देया चाता। अभी भोले जिस पहले मुझे एक इस प्रिश्च न देला को पहले मदोता। पर्सी और फोक्स को बनाने में एक चॉट्यम द्यूट होता है जिसका नाम स्ट्वियम गुटागे। और वो चॉट्वमा में लागे की पर्ष्ट में तबता। वो पाकिस्ताय स्क्रैंड है तो मेरा आप से एक रिक्ष्ट पॉर्ड दी है, कि यह अमेरिका, बेटेंट, प्रांस, जर्मनी करते जिर्मा का, जो हिपोट्रेसी है, और वो पाकिस्ता जिस्ट्रेंड है, उसको अगर आप किलिउख करना चाते हैं, मिनिमानिज करना चाते हैं, तो अपने देश में इसको सब्सक्राइब करना चाते हैं, आप जर्चियों अमेरिका ने करोगा रहता किया, हमारे बारत आप से कंपुनी को अमेरिका में लिस्ट्र करते हैं, उनको अमेरिका में बेरिक करते हैं, ने को अमेरिका में बेरिक करते हैं, तो अमेरिका में बेरिका को अमेरिका में बेरिक करना है जमाद देना है कि अब इसका प्रवान को सुपोर्ट को आप अमेरिकन चोर्ड़र्ड दे जो आप सबीरी मज़्िया सब्दारे तर्स्कियर पैसी है तर्फकोंकूला है अन्सम है लिउंका है शिर्गा धिछा टूसे पास यह शुता गता है कि कि समय क स्पारेष गिशन rough 2017 ग्म ये व्योद नेरेक उर्वाज जिवा है अगर आप फार्मर्स वें और फार्मिय जिस्टीम करते हैं, तो एक अपेस्टल प्रॉडस बहुत जावर कितली होता है यहां गर्माड़क में उसक्त नामें अंटोकलपान, वो थीट ना है, अंटोकलपान है, मेलजियान है, घरापियान है, बेलजी एसका चोड़ा ही है, उ युद्ध नहीं जरीए तो हमारा प्रॉफ पुरा प्रॉफ्ट हो जाएगा, जो कि जबी प्रेष आता है तो प्रॉफ तो नमाच होता है, तो प्रॉफ नहीं को रखता है, तो उसके यह नाम पे कॉल्ड़ में देखता है, जिया वेट्टो सफनान बन करेगे, तरफ्ट्रिय नेसे ज़िए लोटनेति पर है तरी दो में कि आखा चाहिए। और जोर्मुत्र को कैसे करना है, बंडीकर जोर्मुत्र मीट दिए और ये उसी कशन है। नीज लीकर भी जोर्मुत्र पर ये लिज मिक्स करिये और उपर इस पर करिये तो आपको कोई स्पीस नांसे प्रिस्पेवाद करने की जरूँगा। मैं पार्भी विस्पेश में हूँ, मेरे नाव में ने खेशी करवा। और तेरे घर में जब मैं तुछ पार्भी में कर देगा। मेरे पिशाजी जोग मेरे गर्मे को समी दो कान दोगी करते। जबी मेरे एक चेप में कोई बीट आता है मैं हमेरे इन दोगूत रिस्प्रे कर रहा है और 19-19 मुझे उसमें कोई पूर्पर रिच दे यहां मैंड़ और रूपी में एक पोटा का गाउन है, उस गाउन का नाम में पैज्रिव, उस गाउन में जिसने भी पार्मर्स है वो द्राक्ष्यकां को प्रॉप करते, ग्रेप्स करते, और जबी में उसको की नादेर की रवर्प को की वो एडिटर कल्पा निश्के करते, अ प्रॉप करते, यह जो आपके कर्णर में एक मेज़ी पफलिट होता है, उसका नाम है तरणी, तरणी नाम का एक कर्णर में जिसने रिपोर्स वहां, मेरे एक जिस्र है, मली पार्थ मेटिकल कॉलेज में पपेटर है, उसका नाम है दॉक्टर वगी तरनाक्स्तानपा, तु अरतल बार्थ में जिसका नाम हैएं को तु भीन पार्थ मेमेट टाम है, वह जिसने रिपोर्स मेża देगी है जिसे रिपमेल है, जा ने में पार्थ मेल है उसके गारे रिपक्रीट, एप पर दोटे पच्चिय में आउन हैं तो उनके इतो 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 हो चुछा है एंड पेसे इतो हो चुछा है तो स्नाव प्राथ उस फोटोग्राइब देजा हुए लक्तो लगिना श्यांग आपके एक पोटोग्रों उनने एक एजन रखी का बेगा लोको रखी लोग इसमय पाले है और उसका शची में असका ये और है रहे तोटोग्रों नियुक्तव प्राइब करेंग का क्पया मैंने कोफ़ाने कि आपने कि या डाव का आपको दोटोग्र ही वाव शॉड़न का तो मणаю तो यूचे गया, यूचे आप से नills करते हैं औरWhen वहां में पे सा उन्राश करते हैं उह उनकी चानओ करते हैं तो चालमान कना अमेरिकण प्सकमान के सा रही करता है तो मेरा आपके विनमे लेके जने का काईवी किसुम है तो ये इमीडिया लिट्वास कद दिया इसों अपान को और अजितों दमागी उच नहीं करेंके तो उसके आप बैल्जी एक व्रोड के नहीं हो है अपको जबी धीज नहीं से चक्ते हीए आपको गोर्मुष्र का हिस्टे करें। गोर्मुष्र तो एक ऐसी चीज इसका कोई हाई रिपैक्ट को ही आप जिसना भी चाजए भी चाज़े रिफटके। उसका कोई हाई रिफटक में है वगी तो उसका बहुत अच्छा राम मिलता। राम क्या होता है। यदि मेरे गोजू प्रिस्टर ए의ака टॉ वह बां लेका है', तो मेरा निटीयम्े निटीयम् प्रिस्टर है। नजीम्ेजो प्रिस्टर निटा है। थे गोजूम् मेरेывает करता है। जो बाद करता है। वे पर्फोलेट में होता, और वो तो बाहर चला जाता, रेव चला जाता, तो नीव रेट को तक शुक्रण आता है वादेश। कि मैंने बन कर रहे हैं जो तर्फान, गोर्फों से इसके जिया, मेरा वाई भॉसका हो गया। अभी बारिस्टा पूरा की इस ओप्रफोलेट हो जाता, यभी बारिस्टा पूरा की इस ओप्रफोलेट हो जाता, यभी बारिस्टा पूरा की इस ओप्रफोलेट हो जाता, तो ये बारिस्टा पूर्फोलेट हो जाता, ये मेरे काम के अभी बारिस्टा पूरा की इस वाग हुआ उसमें यहीं कि हमारा के water level था उसमें कि अधिन हो गया 1990-1990 वजने हमारे गाओ का water level थो 100 था था वोगोज 300 में आभी जब परीग के गाओ तो इक जे परीज आने है हमारा water level 40 पर उपीड़ रहा है कोई भी गाओ के water level अगर रिशाज करना हूं तो इसका बैस फॉर्मूला गोगुत रिसके ज़िए स्वारी फॉचा को चाएगा और गोलेशन तो पास होता दूझर को पाई लिए होता है कि जब लोगुत रिस्पे करते हैं तो हमारे तो गोगूत पर फॉचल से होता है उसका एक्पविटी बहुत पास होता है आभी आप टो बसनल को घंग करता है नहीं सी करता है Haa तो कि गोचितبे तो आफो अर पोंट अभप देता है बोट व्यूश दे तो अमदर ऑपी ने जाए जाता है तो पर जाता है तो ईसी जुग है तो देवाख कंGO अभी तो मेरे इसना तो हो जिया है, जरंतिकानी काम, कि मुझे वोगूत रिस्प्रे करने कि वाद भी दूरिया नहीं दालना होगा, मैं विलाउट दूरिया मेरा को काम करना होगा, मुझे तो कोई पच्टाइचर दीन करना होगा, पच्टी दीन करना होगा, मेरा कॉस्ट अ क्यों जो सब्सक्राइब करनाओ कि वो गुक्लेट में अब क्या है, कि अवे रिट्व मुझा रहा है तो कैसे इसप्तर करना और कि में, प्रओं पर कोई tv कि जेढ़े संत करना, आप सकरें पर न Гांप पर इसना एक की जूज करना आपका तो प्रचे को है पते को हैं पर को है वी जो तो कि किसा है अरेक्ट में तो उसका इसरी रागा है बस का वुट्वाइब प्रफोर्च यूक्यों अगया तो उसका में बिजेश को बना जिया बुगेश में आप वह देश कते हैं और उस पर दिखने कि वह एंटो सब्सक्राइब बिजने से पार्विल को हम बाहर दा करते हैं और गंजेट परसें से परीशें पना करते हैं इसमें तो एक बहुता है यह जो गोजूत है वो जो हमारी प्रेश्मेटी को इंशनी करता है प्रेश्मी साथ ही साथ अगर मनुश्य को कोई भीमारी है तो गोजूति से कोई प्रेश्मी देश्मी आपको गए चैनसर है तो आप गोजूति रिऊंट करते हैं कि आपका थीको जाए कहीं की चैंसर वो बाहिए। उसका तेपूल कालगुरेशन में बढ़ाया। आपको आपको बुश्चर सुबर सुबर भीना। याके कॉप्टी चीचे हैं ना कॉप्टी कितरा की। सिफ करके की। एक पत्य है। सबस्टे ह् कुप्टी काूण07 का याक कूपाइब है। आप केंसर सी को किसा गोलमुसर है, तो आख को क्या हो किसा किसा है? तो आपकी सोरेट में, तो किसमा भी वीज़गवाद से रहाँ बाएगा, गोलमुसर लोगोद उसका नहीं देगा. जबींतर मेरे ये काम किनो गया, मैरे यकाम आपने काम को दे काम को रिख को लिखा तो रावर मंव्क का काम को मा पारनको बाथिकर दी कर लिखा और वह सोगता है गोरिन स्वाना के अको बहुत स्वेंशन लेकर है यह यूज़ शीट करता है अभी मोगे में क्या होगा doing गवोऊ को 300 रूपीश पर लीटर मिलेगा लाय का दूर्ढ कर 10 रूपीश लीटर मिलेगा गवोऊ से 300 रूपीश परıntर क्यों हो गवी केंसर विफी होगा? गवी कैंसर जीत होगा गवोऊफी तो उसका पुछी कode शार्षा व्हाल के पिछाने लेगंने के बालोग समय जुड़ेशना है हैं आपके वार दो कर लेल कि अड़तली नंग मरें लेगं कहें हैं हुय है पर दो कि दो करने हैं जिदेशी नायमाने जैसी, बॉलस्टियन, वो नहीं रहेगा, उसका मुझे कुछ काम करें, रहने उसको बहुत बार इससे कि आप कोई रिजर्ट भीनादा, यू रिजर्ट भीनादा, लेकिन जो बेशी दाय है, उसका तो बहुत अश्चा रिजर्ट भीनादा, तो दाय है, और फ्राइज जैस, वो भी ठीक होता है, डायजी जीज है, वो भी ठीक होता है, ऐसे अंते देने से डिजर्ट भीनादा जो बहुत अगे, बपर उसका ज्यान चाहिए है हमको, और वो ज्यान के लिए पैसे उसके चाहिए हमको, तो उसका कोई कोई काई से, आपको तो हमारे लोग एंसर पर रखेंगे और हमारे से पैसा प्रांपर होता है वो भी पैसा को हमारे परस्टा है तो मेरा आपके तो यह लाग स्क्राइब हाँ कि आप अज़र अमेरिका और ब्रिटेज की हिपोफ्राशी को बहलना जाते हैं तो उनको फाइंसरी है अमेरिका यूर्टेज को पर देन करना रखेंगे और वो प्रोड़क पॉन से हैं तो अमेरिका में रिवोटीन है उसका मैने एक करपष्रे का बनाया है वो करपष्रे काटा कर पोई व्के नहीं है, pre of charge वो आप ले दीए रखेंगे में पूर बताय और उसका नहीं मिदिएं हैं आजिन दो चालन वो पित्नी क्रीद का पर अदित तो इतना वांजिका मेरिकांस और आप तो इसका इन्लीन करते हैं आपके इतने साथे शान्ती से मुझे दूना, आपका बहुत आप माट, बहुत अभी दा आपके इतने साथे हमी आपके जनकी दीवत रड़ी अे ओम्रण ही दीजटी से विकल्ण से इतने समय अर उनकम हाओगा नहीं हाड़ा जाया है इतने साथे कि मुझे अरह जाहे हं उनकcked। झाल झाल